Hello and welcome everyone. आज हम पढ़ने वाले हैं organ pipes, है ना, समथिंग लाइक दिस, जो पाइप दोनों एंड से खुला होता है, इसको भी बजाया जा सकता है, और एक ऐसा पाइप जो एक एंड से बंद है, एक एंड से बंद है और एक एंड से खुला है, ठीक है ना, तो इसको भी बजाया जा सकता है। तो लेट मी ट्राई, है ना, मतलब थोड़ी आवाज आ रही है आपको, ठीक है, ये भी बजाया जा सकता है, है ना, समझ लो मेरी बात, हर चीज को बजाया जा सकता है, बट अगेन उसकी आपको फ्रीक्वेंसी ढूंढनी पड़ती है, फ्रीक्वेंसी ढूंढनी पड़ती है जहां पे वो एक्चुअली में बजता है। लाइक यार यहां पे भी, so this is also like a close organ pipe, यहां से आप एयर ब्लो करते हो, थोड़ी साउंड जाती है, और अब देखो ध्यान से, अभी अब उतनी साउंड नहीं आ रही है, हाँ अब भी साउंड आई, मतलब यार यहाँ पे एक स्टैंडिंग वेव फिट हो गई, एक स्टैंडिंग वेव बन गई। तो यार ये अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है, और आज हम यही सारे विजुअलाइजेशन देखेंगे और बड़ा मजा आने वाला है। जैसे हम एक स्ट्रिंग पे एक ट्रांसवर्स स्टेशनरी वेव बनाते थे, आज हम पढ़ेंगे लॉन्गिट्यूडनल स्टेशनरी वेव्स, जो कि साउंड से बनती है, साउंड वेव से बनती है, स्ट्रिंग वेव्स नहीं, साउंड वेव से बनती है। जैसे अगर यार एक साउंड वेव यहां से आई है ना, और एक साउंड वेव यहां से आई, तो यार इससे जो स्टेशनरी वेव बनेगी वो, क्योंकि ये, ये एक ट्रांसवर्स वेव नहीं है, एक लॉन्गिट्यूडनल वेव है, ये भी एक लॉन्गिट्यूडनल वेव है, तो जब ये दोनों वेव्स मिलेंगी सेम एम्पलीट्यूड और सेम फ्रीक्वेंसी की, तो एवरीवन यार यहाँ पे एक स्टेशनरी वेव बन जाएगी साउंड की, है ना, जो एक organ pipe में बनती है। तो यार उसको भी आप ऐसे ही कुछ बनाते हो, उसको भी आप ऐसे ही कुछ बनाते हो, तो उसको डिटेल में डिस्कस करेंगे। Unacademy JEE यूट्यूब चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो ये चैनल सब्सक्राइब हो जाना चाहिए। लेक्चर को अभी के अभी शेयर कर दो बच्चों, और दिल्ली वी आर कमिंग इस Telegram Channel को ज्वाइन कर लो, T dot M E slash daily meetup. ये स्पेशली उन बच्चों के लिए जो दिल्ली के हैं या जो दिल्ली मीटअप में आने वाले हैं, तो यार उनसे हम बात करेंगे इस Telegram Channel पे। Again, uh, looking at the situation, अभी पता है एग्जैक्टली सबको क्या सिचुएशन है, है ना, एक नया वेरिएंट आया है, बट अगेन सब कुछ देख दाख के we will be letting you know कि जल्दी से जल्दी ये कैसे कब हो जाएगा, बट ये होगा जरूर, ठीक है ना। उसके अलावा बच्चों आप मुझे फॉलो कर सकते हो at the rate Namo Kaul. Ensure करिए कि आप मुझे हर प्लेटफॉर्म पे फॉलो कर लीजिए, ये मेरा आईडी हर प्लेटफॉर्म पे मेरा आईडी यही है। उसके अलावा यार इंडिया की नंबर वन टीम को भी फॉलो करना बिल्कुल ना भूले, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ये इंडिया की नंबर वन टीम का Telegram Channel है, इसका, इसका पार्ट बन जाइए, इसको फिफ्टी थाउजेंड जल्दी से जल्दी टच कराना है। उसके अलावा T dot M E slash Namo chat, बच्चों ये मेरा Telegram Channel है, इस पे काफी सारा फ्री कंटेंट शेयर होने वाला है पीडीएफ फॉर्म में, तो यार आपको बड़ा मजा आ जाएगा। इंश्योर करिए कि आप इस Telegram Channel का पार्ट है। उसके अलावा यार आपको मैं भी बता, ये बता, ये भी बताना चाहता हूं कि इस Telegram Channel पे यार यहाँ पे जो पिंड, पिंड कमेंट है, ठीक है ना, यहाँ ये आपकी डिजिटल वीडियो बुक है जहां पे सब कुछ ऑटोमेटिकली आपको फ्री, फ्री में मिल जाएगा, और खाली फ्री नहीं है, ये इंडिया की highest free and highest quality education आपको यहाँ पे मिल जाएगी। उसके अलावा थैंक यू सो मच बच्चों for making me one of the most followed teachers on Unacademy. खाली iit jee में नहीं, खाली अनअकैडमी में नहीं, अपने आप में बहुत बड़ी बात है। तो इंश्योर करिए कि आप ये फॉलो का बटन दबा दीजिए। और अगर आप मेरी सारी स्पेशल क्लासेस, आ, अगर आप मेरी स्पा-, सारी स्पेशल क्लासेस एक्सेस करना चाहते हैं तो कोड आप यूज कर सकते हो नमो या मैक्स, ये पासवर्ड की तरह मेरी सारी स्पेशल क्लासेस अनलॉक हो जाएंगी, मेरी ही नहीं अनअकैडमी के हर एक उस टीचर की एक्सेसिबल हो जाएंगी अगर आप ये कोड पासवर्ड डालते हैं किसी भी स्पेशल क्लास को एक्सेस करने से पहले। एक पासवर्ड मांगता है, दैट इज द पासवर्ड। उसके अलावा जल्दी से देखिए live daily dot me slash JEE, यार ये गोल्ड माइन है, यहाँ पे 15 से 20 लाख बच्चे डेली बेसिस पे आते हैं, ऐसा पहली बार हुआ है 17-18 सालों में। यहाँ पे सारे लेक्चर, सारे नोट्स, सारे JPPs, everything is at one place over here. उसके अलावा Unacademy subscription, Namo sir Unacademy subscription क्या है बच्चों? अगर ये गोल्ड माइन है तो ये एक डायमंड माइन है। यहां पे आपको एक लाइव क्लास एनवायरनमेंट और परफॉर्मेंस एनालिसिस के सारे टूल्स मिलते हैं, एक माहौल मिलता है जहां से मतलब आप मचा सकते हो, मतलब और ऑब्वियसली बात है अपना बहुत सारा टाइम भी बचा सकते हो, because you don't have to travel. Instead घर बैठे बैठे इंडिया के टॉप टीचर से पढ़ने का मौका आपको मिल जाता है। और यार ये कहां मिलता है आपको मौका, आप सोचिए, इंडिया की नंबर 1 टीम, कोटा की top teams, Vibrant, Bansals, Nucleus, the China batch, South India का number 1 batch, Chaitanya Narayana batch, that is part of Unacademy. 30 plus top authors of the country are teaching you here. आप कोई भी बैच बच्चों, आप कोई भी बैच चूज कर सकते हैं, आप कोई भी बैच चूज कर सकते हैं, इंडिया के सारे टॉप टीचर से पढ़ सकते हैं। If you want to be the best, learn from the best. और उसके अलावा यार आप ये सोचो, ये इंडिया की नंबर 1 टीम क्यों है? ये इंडिया की नंबर 1 टीम इसलिए क्योंकि 15 से 20 लाख बच्चे इनको डेली बेसिस पे फॉलो करते हैं। और आप ये देखिए, they are also the authors of the top ranker series, which is a top book of JEE for practice for JEE Mains, Advanced and Olympiad level. तो यार उसके अलावा 30 प्लस टॉप ऑथर्स यहां पे हैं। अब यार एक चीज, अब यार ये नंबर 1 प्लेटफॉर्म क्यों है अनअकैडमी? क्योंकि यार हम नहीं बोलते, हमारा रिजल्ट बोलता है 3 बार लगातार 100 परसेंटाइल और उसके बाद ऑल इंडिया रैंक 1 आपके सामने है, रैंक 1 से लेकर रैंक 1000, शायद ही ऐसी कोई रैंक होगी जो इन टीचर्स ने प्रोड्यूस नहीं करी है। अगर आपको अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन चाहिए और मैक्सिमम बेनिफिट चाहिए तो आप मैक्स कोड यूज कर सकते हैं या आप नमो कोड यूज कर सकते हैं। ये तीनों कोड्स में से कोई भी कोड यूज कर सकते हैं, आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा। और अभी, अभी तो कुछ एक्स्ट्रा मंथ्स भी मिल रहे हैं, प्लीज अंडरस्टैंड दिस। तो बट वो आपको सारे इस कोड को यूज करने के बाद मिलेंगे। आप प्लस भी ले सकते हैं, आप आइकॉनिक भी ले सकते हैं। आइकॉनिक में कुछ एक्स्ट्रा चीजें मिलती हैं, प्लस में वो नहीं मिलती है। एंड में डिटेल में डिस्कस करेंगे, आप देख लीजिए। अगर आप इलेवन, नाइन्थ और टेंथ में हैं तो 2 और 2.5 साल का प्लस का सब्सक्रिप्शन आपके लिए बेस्ट है। आइकॉनिक में ऑप्शन दूसरे हैं थोड़े से, आपको एंड में डिटेल में स-, समझाएंगे। 6 मंथ और 12 मंथ का सब्सक्रिप्शन ट्वेल्थ एंड ड्रॉपर्स के लिए, 1 मंथ और 3 मंथ उनके लिए जो एंड मोमेंट पे टेस्ट सीरीज और क्रैश कोर्सेज के लिए आते हैं हमारे पास, ठीक है ना। तो आप कोई भी सब्सक्रिप्शन लें, ये कोड जरूर यूज कर लीजिए, है ना, नमो या Max, any of these codes to get the max benefit on Unacademy, ये कॉन्फिगर्ड है उसके लिए। उसके अलावा टॉप रैंक सीरीज, इंश्योर करिए कि आप टॉप रैंक सीरीज का चैलेंजर अटेंड करें जो एंड में डिस्कस होगा। दी एंड में हम टॉप रैंक सीरीज का एक क्वेश्चन आपको गिफ्ट करेंगे, आपको बड़ा मजा आ जाएगा उस क्वेश्चन को करके, है ना। तो चलो अब जल्दी से स्टार्ट करते हैं। स्टेशनरी waves, स्टेशनरी waves याद करो, स्टैंडिंग waves क्या थी? Standing waves, waves in a string हमने पढ़ा था। यहां से एक वेव आती है, यहां से एक वेव आती है, है ना, यहां से एक वेव आती है, यहां से एक वेव आती है, प्लीज अंडरस्टैंड दिस, है ना। एक एम्पलीट्यूड और एक एंगुलर फ्रीक्वेंसी या फ्रीक्वेंसी की एक वेव आती है, और यार एक वेव यहां से आती है, सेम एम्पलीट्यूड और सेम फ्रीक्वेंसी की कोहेरेंट waves आती हैं। तो जब ये waves आ जाती हैं और सुपरपोज करती हैं तो यार ऑब्वियसली बात है, यहां एनर्जी फ्लो है, यहां एनर्जी फ्लो है, same energy flow, net energy flow zero होता है, तो ये यहीं पर टंग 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 करने लग जाती हैं।
तो एक स्ट्रिंग ऐसे दिखती है, एक स्ट्रिंग ऐसे दिखती है बच्चों, एक स्ट्रिंग ऐसे दिखती है, प्लीज अंडरस्टैंड दिस, एक स्ट्रिंग ऐसे दिखती है, है ना, एक आपको स्ट्रिंग ऐसे दिखती है। मतलब अगर मैं इस पॉइंट की बात करूं तो यार ये एसएचएम ऐसे ऐसे करता है, ये एसएचएम का अरीना होता है उसका, है ना, ये एसएचएम का अरीना होता है, है ना। इस पार्टिकल का एसएचएम थोड़ा बड़ा होगा टू ए का, है ना, ये ऐसे ऐसे करेगा। कुछ पार्टिकल्स एसएचएम नहीं करते, कुछ पार्टिकल्स एसएचएम नहीं करते, बट ये ट्रांसवर्स वेव और लॉन्गिट्यूडनल वेव्स में बहुत फर्क होता है। अगर आपको स्टेशनरी वेव एयर में बनानी है, ठीक है, अगर आपको स्टेशनरी वेव एयर में बनानी है, यहां से एक साउंड वेव आई, यहां से एक साउंड वेव आई, सेम एम्पलीट्यूड सेम फ्रीक्वेंसी की, तो वो भी एक स्टेशनरी वेव बनाएंगी, कुछ ऐसे, कुछ ऐसे। प्लीज अंडरस्टैंड दिस. स्ट्रिंग में आपको कुछ ऐसा दिखाई देता है, स्ट्रिंग में आपको कुछ ऐसा दिखाई देता है, क्योंकि यार यहां पे एसएचएम कैसे होता है, SHM of the particle, SHM of the particle ऐसे होता है। अगर वेव ऐसे जा रही होती है, अगर वेव ऐसे जा रही होती है, है ना, अगर वेव ऐसे जा रही होती है तो यार ये होता है आपका ट्रांसवर्स वेव, ये होता है ट्रांसवर्स वेव, ठीक है। अब यार यहां पे ऐसा नहीं होता, यहां पे आपकी एक, अ, साउंड वेव यार यहां से आई, एक साउंड वेव यहां से आई, प्लीज अंडरस्टैंड दिस, एक साउंड वेव यहां से आई, एक साउंड वेव यहां से आई, और साउंड वेव में आपको पता है ऐसे ऐसे एसएचएम होता है। अगर वेव ऐसे जा रही होती है, प्लीज अंडरस्टैंड दिस, है ना, अगर वेव ऐसे जा रही होती है, है ना, दिस इज द वेव, तो आपको पता होना चाहिए कि SHM of the particle also happens in the direction of the wave. ये होता है लॉन्गिट्यूडनल, लॉन्गिट्यूडनल, है ना, ये होता है लॉन्गिट्यूडनल, अ, वेव, है ना, लॉन्गिट्यूडनल वेव में पार्टिकल्स ऐसे ऐसे एसएचएम करते हैं। तो इसीलिए आपने देखा, देखो node, everyone look at this, node पे जो पार्टिकल्स हैं वो हार्डली एसएचएम कर रहे हैं, और जो एंटी नोड पे पार्टिकल्स हैं, एंटी नोड पे पार्टिकल्स हैं वो बड़ा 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 एसएचएम कर रहे हैं। देखो, देख पा रहे हो आप, है ना, ये देखो बड़ा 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 एसएचएम कर रहे हैं। आई होप आप इस चीज को समझ पा रहे हो। ये भी एक स्टेशनरी वेव है जो एक organ pipe में देखी जाती है, और ये स्ट्रिंग में ऐसा कुछ दिखाई दे, देता है। आई होप आपको ये बात समझ में आ रही है, ठीक है। ये एम्पलीट्यूड यार यहाँ पे, यहाँ पे perpendicular to the direction of the wave है, है ना, और मतलब वैसे ये स्टैंडिंग वेव है तो इसमें कोई डायरेक्शन ऑफ द वेव नहीं होता, है ना, तो बेसिकली इसमें स्ट्रिंग ऊपर नीचे ऊपर नीचे स्टैंडिंग वेव है ना, ठीक है। बट कंपोनेंट waves की बात कर रहा हूं, जब कंपोनेंट waves ऐसे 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 आती है तो बेसिकली उसमें पार्टिकल का एसएचएम ऐसे ऐसे होता है और वेव का डायरेक्शन ऐसे होता है, इस वेव का डायरेक्शन ऐसे होता है, नेट इस वेव का कोई डायरेक्शन नहीं होता, इसलिए ये स्टेशनरी है, इसलिए ये एट रेस्ट है, ठीक है। बट इसमें जो पार्टिकल्स एसएचएम ऐसे ऐसे करते हैं तो, अ, एक, अ, स्टैंडिंग वेव जो बेसिकली आपके एक फ्लूट में बनती है, organ pipe में बनती है, उसमें ना, अ, ऐसे कुछ बनती है, ठीक है ना, उसमें ऐसे कुछ बनती है, ठीक है। कुछ रिकैप करा देते हैं, कुछ किलर विजुअलाइजेशंस का रिकैप करा देते हैं, और जल्दी से आपको मैक्स फील मिल जाए तो जल्दी से इसको देखो। Let us do a quick recap. हमने देखा था, हमने देखा था, ये काम आएगा आज, ये फिर से काम आएगा आज। हमने देखा था जब एक फिक्स्ड एंड होता है, हमने देखा था जब एक फिक्स्ड एंड होता है, हमने देखा था फिक्स्ड एंड या रिजिड एंड होता है, ठीक है, फिक्स्ड या रिजिड एंड होता है, तो आपकी वेव आती ऐसे है, आपकी वेव आती ऐसी है बट जाती ऐसी है, आती ऐसी है बट जाती ऐसी है। क्लियर है, है ना, समझ गए। इसमें एक फे, फेज डिफरेंस आ जाता है, पाई का उल्टा हो जाता है, एम्पलीट्यूड ए माइनस ए हो जाता है और डायरेक्शन भी बदल जाता है, ठीक है ना। बट एक फ्री एंड में, एक फ्री एंड में अगर आपकी वेव आती ऐसे है तो भाई जाती भी ऐसे ही है, ठीक है, आती ऐसे है तो जाती भी ऐसे ही है, ठीक है। This is incident, this is reflected, ठीक है, आती ऐसी है तो जाती भी ऐसे ही है। क्लियर है? Is this absolutely clear? इसको याद रखना, इसको याद रखना। फिर इसका भी एक रिकैप, और ये सब काम आने वाला है और ये बहुत सिंपल है। अब एवरीवन, इन सब चीजों को मैं कनेक्ट करने वाला हूं, इन सब चीजों को हम कनेक्ट करने वाला हूं मैं, है ना। Now this is reflection and transmission of waves, है ना, ये हमने ऑलरेडी कर लिया है, पिछले कुछ लेक्चर्स में हमने ऑलरेडी ये कर लिया है, ठीक है ना। हार्मोनिक्स एंड ओवरटोन का सेकंड लेक्चर देखना, उसमें हमने कर रखा है। तो मैंने आपको बताया था कि यार अगर एक वेव रेयरर से डेंसर मीडियम में जाती है, रेयरर से डेंसर मीडियम में जाती है, तो यार ये एक, ये एक फ्री एंड की तरह होता है, फिक्स्ड एंड की तरह होता है। सो ये एक फिक्स्ड एंड की तरह होता है, है ना, ये एक फिक्स्ड एंड की तरह होता है। और अगर एक वेव यार यहां पे आ रही होती है तो यार ये एक फ्री एंड की तरह होता है, है ना, मोटे से पतला, मोटे से पतला, है ना, रोप में, रोप में सीखा था। तो यार ये एक फ्री एंड है, ये एक फिक्स्ड एंड है, ये एक फ्री एंड है, ये एक फिक्स्ड एंड है। I hope आपको ये बात समझ में आ रही है। तो जब एक वेव आती है, थोड़ा सा ट्रांसमिट हो जाता है, थोड़ा सा रिफ्लेक्ट हो जाता है। अब रिफ्लेक्ट जो हुआ वो उल्टा होके हुआ क्योंकि फिक्स्ड एंड की तरह, क्योंकि मोटा है ना वहां पे, तो ये ऐसे रिफ्लेक्ट हो रही है, है ना, तो उसमें से थोड़ा सा एम्पलीट्यूड ऐसे पीछे रिफ्लेक्ट हो रहा है। फ्रीक्वेंसी सबकी सेम रहती है, है ना, इंसिडेंट की, ट्रांसमिटेड की और रिफ्लेक्टेड की फ्रीक्वेंसी सेम रहती है, एम्पलीट्यूड बदल बदल जाता है, ठीक है, एम्पलीट्यूड बदल बदल जाता है। अब आपको एक और चीज समझ में आनी चाहिए कि यार यहां से अगर एक वेव आती है, है ना, यहां से अगर एक वेव आती है तो यार वो इस, इससे बेसिकली थोड़ा सा रिफ्लेक्ट हो जाता है, थोड़ा सा ट्रांसमिट हो जाता है, थोड़ा सा रिफ्लेक्ट हो जाता है, थोड़ा सा ट्रांसमिट हो जाता है। I hope आपको ये बात समझ में आ गई, I hope आपको ये बात समझ में आ गई। ये है डेंसर टू रेयरर, ये है डेंसर टू रेयरर, ठीक है, डेंसर से रेयरर, ये एक फ्री एंड है, ये एक फिक्स्ड एंड है, तो इसीलिए रिफ्लेक्शन ऐसे हो रहा है, इसमें रिफ्लेक्शन ऐसे ही हो रहा है, ठीक है ना, ऐसे ही हो रहा है। बट इंपॉर्टेंट ये है, इंपॉर्टेंट ये है कि रेयरर से डेंसर हो या डेंसर से रेयरर हो, रिफ्लेक्शन होता है। इंपॉर्टेंट ये है कि डेंसर से रेयरर हो या रेयरर से डेंसर हो, रिफ्लेक्शन होता है। समझ गए महाराज, समझ गए महाराज? ओके, अब आगे बढ़ते हैं, ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। अब हम देखते हैं कि यार जब मैं, अब प्लीज मेरी बात सुनना ध्यान से, है ना, प्लीज मेरी बात सुनना ध्यान से, इंस्टेंट मैं ना तुम्हें एक बार इसको करके दिखाता हूं। तो यार अब हम करेंगे closed organ pipe में स्टैंडिंग वेव बनती है तो बनती कैसे है। मतलब देखो स्टैंडिंग वेव मतलब बजाना, बजाना, कोई भी कहीं भी स्टैंडिंग वेव बन जाती है, मतलब वो इंस्ट्रूमेंट आप बजा रहे हो एक तरीके से। जरूरी नहीं कि साउंड आए हमेशा। अब जैसे इसको भी हम बजा रहे हैं एक तरीके से, देखो है ना, एक अच्छी सी वेव बन गई इसमें, देखो सेकंड हार्मोनिक की, इसको बजाना आ गया मुझे, है ना। अगर मैं कुछ भी कुछ भी ऐसे ऐसे करता रहूं तो नहीं बनेगा, है ना, बट मैंने बेसिकली वो पकड़ लिया, मुझे पता है यार ये किस, अ, फ्रीक्वेंसी से करना होता है कि ये स्टैंडिंग वेव बन जाती है। क्या आपको दिख रही है कितनी प्यारी सी स्टैंडिंग वेव बन रही है, है ना, दो लूप्स की, ठीक है ना। तो अब बेसिकली हर चीज को बजाना आना चाहिए। तो अब, अब यार ये एक ढक्कन है, ठीक है, प्लीज अंडरस्टैंड this, ये किसी एक चीज का यहां पे ऐसे ढक्कन है, ठीक है ना। तो इस ढक्कन में अगर इसको आप ध्यान से देख लीजिए, एक एंड इसका क्लोज्ड है, एक एंड इसका क्लोज्ड है, तो इसको बजाने की कोशिश करेंगे। याद है अब मतलब बचपन में अपन यार हर चीज को बजाने की कोशिश करते हैं, तो यार, अ, आपने पेन के ढक्कन को बजाने की कोशिश की होगी, तो इसको ट्राई करता हूं मैं, है ना, है ना, उतना नहीं है, थोड़ा थोड़ा साउंड आ रहा है, बट अगर मैं पकड़ लूंगा तो ये बज भी जाएगा शायद, हाँ मतलब इससे ज्यादा बज नहीं पा रहा है ये, इससे ज्यादा बज नहीं पा रहा है। चलो कोई कैप को देखते हैं, let's try something else, let's try a cap of a pen का जो कैप होता है ना उसको ट्राई करके देखते हैं। पेन का कैप, एक मिनट रुको, पेन का कैप मिल जा, हम्म, इसके, इसको ट्राई करके देखते हैं, है ना। तो आपने देखा कि मैंने थोड़ा सा अपने you know air के मूवमेंट को, जो मैं एयर में डिस्टर्बेंस कर रहा, कर रहा हूं, जो थोड़ी सी एयर ब्लो हो रही है उसकी वजह से एक स्टैंडिंग वेव बनी, इसमें एक स्टैंडिंग वेव बनी। अब आप बोलोगे स्टैंडिंग वेव बनी तो बनी कैसे, स्टैंडिंग वेव बनी तो बनी कैसे, है ना। Now this is a very interesting thing, standing wave बनी तो कैसे बनी। अब स्टैंडिंग वेव बनती कैसे यार, जब भी कोई चीज फ्लूट बजता है ये स्टैंडिंग वेव कैसे बनती है, है ना। देखो गिटार में भी स्ट्रिंग्स, जब गिटार बजता है तो स्ट्रिंग ऐसे ऐसे होती है ना, एक स्टैंडिंग वेव बनती है तब वो बजता है। तो यार यहाँ पे भी एयर ऐसे ऐसे बज रही है, ठीक है ना, ऐसे अपनी जगह ऐसे चम कर रही है, ठीक है ना, कुछ कम कर रही है कुछ ज्यादा कर रही है। तो बेसिकली एक हार्मनी प्रोड्यूस हो रही है, एक सिम्फनी प्रोड्यूस हो रही होगी, ठीक है ना। तो अब प्लीज अंडरस्टैंड कि यार अब आपको ये समझ में आना चाहिए कि organ pipe क्या है। Organ pipe is nothing but like a glass. यहां से, यहां से ना एक ट्यूब है, एक ट्यूब है जिसमें ना यार ये एंड तुम्हारा क्लोज्ड है, ये तुम्हारा एंड क्लोज्ड है, एक एंड क्लोज्ड है, this is a closed organ pipe, this is a closed organ pipe, है ना। अब यार ये closed organ pipe है, देखो देखो ये closed organ pipe है, यहां से क्लोज्ड है, है ना, यहां पे बज रहा है। अब देखो थोड़ा कम करूंगा, अब उतना नहीं बज रहा, मतलब वेव उतना फिट नहीं हो रही है, यहां पे डैम्प हो रहा है, देखो देखो डैम्प हो रहा है, देखो डैम्प हो रहा है, अब यहां पे डैम्प नहीं हो रहा है, यहां पे वेव बन गई थी। तो अब आपको यार ये चीज समझ में आ गई होगी यार, अब आपको ये चीज अच्छे से समझ में आ गई होगी कि यार अगर रिफ्लेक्टेड वेव भी आ जाती है इंसिडेंट के साथ तो स्टैंडिंग वेव बन जाती है। तो पहले तो आपको ये समझना होगा कि इसमें स्टैंडिंग वेव बनती कैसे है। बहुत सारे लोग क्या इसको ऐसे ही पढ़ा देते हैं, है ना, और आप भी ऐसे ही पढ़ लेते हो, हाँ यार सर हमें तो फॉर्मूले मतलब है, इसमें दस हजार फॉर्मूले होते हैं। अब एक, देखो मैं कोई फॉर्मूला नहीं रटवाने वाला तुम्हें, इंस्टेड मैं तुम, तुमसे वेव फिट करवाऊंगा, क्वेश्चंस भी वैसे ही कराऊंगा। मैं डायरेक्ट फॉर्मूले से क्वेश्चंस को जल्दी से निपटा सकता हूं, रफा दफा करा सकता हूं, बोल सकता हूं कि क्वेश्चन, अ, वैसा है, बट अब मजा नहीं आएगा नहीं तो। अब प्लीज इसको देखो, organ pipe is a hollow glass tube, it's just a hollow glass tube. अगर उसका एक एंड बंद है, है ना, if one end is closed then it is a closed organ pipe, then it is a closed organ pipe. अब सबको पता है ये एक क्लोज्ड एंड है, सबको पता है ये क्लोज्ड एंड है, प्लीज अंडरस्टैंड दिस, ये क्लोज्ड एंड है। तो अब आपको पता है स्टेशनरी वेव हमने पहले पढ़ी थी, स्टेशनरी वेव कैसी होती है, स्टेशनरी वेव कुछ ऐसे बनाते हैं ना अपन, है ना, थ्योरेटिकली हम ऐसे बनाते हैं स्टेशनरी वेव को, स्टेशनरी वेव को ऐसे बनाते हैं। हमें पता है यार ये नोड्स होती हैं, हमें पता है यार ये नोड्स होती है, ये नोड्स होती है, ये एंटी नोड्स होती हैं। तो जो चीज, जो चीज फ्री टू मूव होती है वो एंटी नोड बनाती है, जो चीज बंद होती है वो नोड बनाती है। तो पहले तो आपको ये समझना पड़ेगा कि यार ये ओपन एंड है, तो यार यहां पे एक कॉमन सेंस है, ऐसे बोल दो कि यार यहां पे एंटी नोड होगी, है ना, ये ओपन एंड है क्योंकि ओपन है तो आपने बोल दिया यार यहां पे एंटी नोड होगी, और क्योंकि यार ये क्लोज्ड है तो आपने बोला यार ये नोड होगी। पहले तो एक चीज समझ लो, यहां पे एंटी नोड होगी, यहां पे नोड होगी। क्या आपको ये बात समझ में आ गई? यहां पे नोड होगी, वहां पे एंटी नोड होगी। क्लियर है सबको बच्चों, है ना? यहां पे एक नोड होगी, यहां पे एक एंटी नोड होगी। इज दिस क्लियर? क्लियर है जी? बताओ, यहां तक चीजें क्लियर है, कोई डाउट नहीं है? ओके। अब यार, अब यार यहां पे स्टेशनरी वेव बनी तो बनी कैसे? नमो सर एक इंसिडेंट वेव गई, एक इंसिडेंट वेव गई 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 और वही चीज रिफ्लेक्ट होके आ गई, वही चीज रिफ्लेक्ट होके आ गई। तो ये जो इंसिडेंट और रिफ्लेक्टेड, ध्यान से देखो, तो ये इंसिडेंट और रिफ्लेक्टेड waves है ना, ये जो इंसिडेंट और रिफ्लेक्टेड waves हैं ये बेसिकली एक साथ आके, तुमने यहां से एयर ब्लो करी, वही रिफ्लेक्ट होके आई, तो बेसिकली उन दोनों ने स्टैंडिंग वेव बनाई, उन दोनों ने स्टैंडिंग वेव बनाई। तुम्हें पहले पता होना चाहिए कि स्टैंडिंग वेव बनती ऐसे है, हमेशा ध्यान रखना, ऐसे बनती है स्टैंडिंग वेव, नहीं तो नहीं बनेगी। अगर वेव ऐसे ऐसे जा रही है तो कोई नहीं, डिस्टर्बेंस जाता रहेगा, डोमिनो इफेक्ट है। बट स्टैंडिंग वेव ऐसे बनती है, स्टैंडिंग वेव ऐसे बनती है मेरे बच्चों, है ना। तो ये रिफ्लेक्शन की वजह से, क्योंकि क्लोज एंड है तो यार यहाँ पे रिफ्लेक्शन हुआ, और यार ये बेसिकली तुम्हारे एक रिजिड एंड की तरह होगा, ये एक रिजिड एंड की तरह होगा, है ना, ये है ना। तो बेसिकली रिफ्लेक्शन ऐसे होगा, रिफ्लेक्शन ऐसे होगा, तो तुम्हें दिख रहा है, ऐसे भी बता सकते हो यार यहाँ पे नोड होगी क्योंकि तुम्हारा इंसिडेंट ऐसे जाएगा, रिफ्लेक्टेड ऐसे आएगा। अब देखो डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस हो रहा है, ठीक है, please understand this, destructive interference हो रहा है क्योंकि, और रिफ्लेक्टेड ऐसे होगा क्योंकि रिजिड एंड है ना, तो देखो रिफ्लेक्टेड नीचे होगा। तो यार ये एम्पलीट्यूड एक दूसरे को कैंसिल करेंगे। तो एक तरीके से आपको ये चीज समझ में आई कि अगर पूरा रिफ्लेक्शन हो रहा है तो यार यहां पे बिल्कुल डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होगा, ये आपको समझ में आ गया यार यहां पे एक डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होगा, है ना, समझे, इस पॉइंट पे डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होगा, है ना। या सिंपली क्लोज्ड है तो नोड है, नोड पे डिस्ट्रक्टिव, बेसिकली नोड पे कोई एम्पलीट्यूड नहीं होता, कोई एसएचएम नहीं होता, वहां पे पार्टिकल्स एट रेस्ट रहते हैं। इज दिस क्लियर यार? यहां तक चीजें समझ में आ रही है? लाइक्स बढ़ते रहने चाहिए, हार्ट्स आते रहने चाहिए, लेक्चर शेयर होते रहना चाहिए, ठीक है ना। अब यार ये चीज सही है। उसके अलावा, उसके अलावा हियर द इंसिडेंट, अब ध्यान से सुनो, here the incident and reflected waves superpose and create a standing wave, and create a standing wave, है ना, ये ऑपोजिट में मिलती है और एक स्टैंडिंग वेव बनाती है, and they create a standing wave, ठीक है। समझ गए मेरी बात? समझ गए मेरी बात? Is this absolutely clear? Is this absolutely clear, है ना? Is this absolutely clear? अब आप बोलोगे इसको बजाना है सर, इसको बजाना है, अब इसमें कौन सी वेव प्रोड्यूस कर सकते हैं? तो मैं बोलूंगा ठीक है, ये नोड है या एंटी नोड है, ये नोड है या एंटी नोड है, तो सबसे छोटी वेव है ना, सबसे, सबसे बड़ी वेवलेंथ, सबसे बड़ी वेवलेंथ और सबसे छोटी फ्रीक्वेंसी, ये नोड है और ये एंटी नोड है, है ना। तो आपने ये पकड़ लिया, है ना, आपने बेसिकली यार यहां से पकड़ते हैं इसको ना, ये नोड है ना, इससे पकड़ते हैं, नोड एंटी नोड नोड, है ना। तो बेसिकली सबसे छोटी आपने ये प-, प-, पकड़ ली, तो आपने बोला यार ये सबसे छोटी वेव इसमें बन सकती है, ठीक है। अब एवरीवन यार ये सब कारपेंट्री है, पूरी कारपेंट्री है। देखो एक वेव आपने ऐसे बना दी, दिख रहा है, ठीक है, एक वेव आपने ऐसी बना दी इसमें, ठीक है, ये ऊपर नीचे ऊपर नीचे, समझ गए मेरी बात, ये ऊपर नीचे ऊपर नीचे। अब आप बोलोगे सर आपने ऐसी वेव क्यों बनाई, है ना, एयर में तो ऐसी बनती है, अभी इसको बनाना मुश्किल होता है, ठीक है। अब अगर मैंने इसको ऐसे बना दिया तो बेसिकली पार्टिकल्स आपको पता है ना एस एच एम ऐसे ऐसे कर रहे हैं। अगर यार मैं इस पार्टिकल की बात कर लूं, इस पार्टिकल की बात कर लूं, तो अगर ये पार्टिकल यहां है मतलब ये पार्टिकल यहां पे है, है ना। अगर इसका डिस्प्लेसमेंट यहां पे फोर है तो यार बेसिकली इस मीन पोजीशन से यहां पे फोर है, ठीक है ना। यहां पे एसएचएम नहीं कर रहा, यहां पे एयर, एयर वाला ऐसे, ऐसे एसएचएम कर रहा है, बट रिप्रेजेंट मैं ऐसे करूंगा, रिप्रेजेंट मैं ऐसे करूंगा। तो आई होप आपको ये बात समझ में आ रही है, आपको ये बात समझ में आ रही है। इसका मतलब ये यार यहां पे इतना एम्पलीट्यूड है, इसका मतलब ओ माय गॉड इतना एम्पलीट्यूड है, मतलब ये जो आपका एयर मॉलिक्यूल है यहाँ पे टंग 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 कर रहा है। ओके यार यहाँ पे, यहाँ पे थोड़ा कम है, यहाँ पे थोड़ा कम है, तो यार यहाँ पे एयर मॉलिक्यूल थोड़ा कम करेगा, यहाँ पे बिल्कुल नहीं करेगा। आई होप आपको समझ में आ गया यार यहाँ पे स्टैंडिंग वेव कैसे बनेगी। तो यार ये सबसे कम फ्रीक्वेंसी होगी, this will be the least possible frequency, this will be the least possible frequency, ठीक है ना, this will be the least possible frequency. उसके बाद नेक्स्ट फ्रीक्वेंसी क्या होगी, नेक्स्ट फ्रीक्वेंसी क्या होगी, अगर ये एक नोड है, ये एक एंटी नोड है, तो मैं एक और नोड, अ, यहाँ पे डाल दूँगा। This is the next possible frequency. Next possible frequency मैं ब्लू से ड्रॉ करता हूं, ब्लू से ड्रॉ करता हूं। नोड से अगली एंटी नोड, ये वाली पकड़ लो, है ना, नोड से अगली एंटी नोड, है ना, ठीक है। तो एक और नोड ऐड की, ठीक है। तो यार यहां पे मैंने ये क्या, ये देखो एक पत्ती बना दी यहाँ पे और एक पत्ती बना दी, ठीक है। आई होप अब आपको समझ में आ रहा है, ये नेक्स्ट पॉसिबल फ्रीक्वेंसी है। ऐसे कई सारी फ्रीक्वेंसीज मैं इसमें फिट कर सकता हूं। तो ये फिट करना आना चाहिए, प्लीज अंडरस्टैंड दिस, ये फिट करना आना चाहिए। ये सबसे छोटी फ्रीक्वेंसी, ये उससे बड़ी फ्रीक्वेंसी, फिर उससे बड़ी फ्रीक्वेंसी ये होगी, और ऐसे आप मल्टीपल फ्रीक्वेंसीज के फॉर्मुले निकाल सकते हो एक closed organ pipe में भी, ठीक है। बड़ा मजा आने वाला है, ट्रस्ट मी, बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, ठीक है। अब आई होप आपको ये बात समझ में आ गई कि closed organ pipe में स्टेशनरी वेव कैसे बनती है, ठीक है। यहां से एक वेव जाती है, वही चीज यहां से रिफ्लेक्ट होती है। ऑब्वियसली बात है यार, ये डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस हो जाता है, है ना, ये कैंसिल आउट हो जाता है यार, यहां पे डिस्ट्रक्टिव ऑपोजिट फेज यहां से आता है, ऐसे जाता है, और ऑब्वियसली बात है इंसिडेंट और रिफ्लेक्टेड स्टेशनरी वेव बनाते हैं, ठीक है। तो आपको ये बात समझ में आ गई। और क्योंकि यहां पे डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस हो रहा है, है ना, या ये क्लोज्ड एंड है, कैसे भी समझ लो, यहां पे डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस हो रहा है, ये क्लोज्ड एंड है, तो ये एक नोड होगा, ये एक नोड होगा और ये एक एंटी नोड होगा, क्योंकि ये फ्री एंड है, बिल्कुल फ्री एंड है यहां पे ना, बिल्कुल फ्री एंड है, मस्त है, ठीक है। Is this clear? I hope आपको ये, ये क्लियर विजुअलाइजेशन समझ में आ गया कि हो क्या रहा है। Closed organ pipe बचता है तो बचता कैसे, ठीक है। अब वैसे ही ओपन organ pipe को पढ़ते हैं। अब देखो ओपन organ pipe बहुत ही सिमेट्रिक है, यहां पे तो फिर भी एक एंड क्लोज्ड था, यहां पे दोनों एंड ओपन है, तो ये एक रोप की तरह है, ये उस रोप की तरह, याद है रोप में मल्टीपल सारे हार्मोनिक्स एग्जिस्ट करते थे, ऑड हार्मोनिक्स नहीं, सारे हार्मोनिक्स, सारे ओवर, ओवरटोन तो हमेशा एग्जिस्ट करते हैं। तो वैसे ही यार ये ओपन organ pipe होता है, इसके फॉर्मुले भी उसके जैसे होते हैं। और यार ये वैसा होता है कि यार यहाँ पे एक, एक एंड एक एंड है ना, ये वो वाला, ये वाला, वो वाला केस होता है जहां पे एक स्ट्रिंग ऐसे ऐसे करते हैं ना, ये बेसिकली ये आपका, ये बेसिकली यहाँ पे आपका एंटी नोड होता है बेसिकली, है ना, यहाँ पे एक, एक एंड फ्री टू मूव है, एक एंड फ्री टू मूव है और एक एंड फिक्स्ड है, ठीक है ना। तो ये वो वाला केस है, ठीक है ना। तो दोनों केसेस आपको करा रखे हैं, ठीक है। यहाँ पे ऑड हार्मोनिक्स एग्जिस्ट करते हैं, यहाँ पे इवन हार्मोनिक्स, तो ये सारे फॉर्मुले फिर से करेंगे, बिल्कुल बेसिक से करेंगे, सो डोंट यू वरी बच्चों, ठीक है। इज दिस क्लियर? आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, प्लीज इसको देखिए, open organ pipe, please look at this, very very important, open organ pipe. यार ये एक डेंस मीडियम है, ये एक रेयर मीडियम है। अब आप बोलोगे सर यहां पे तो रिफ्लेक्शन समझ में आ गया, यहां पे तो रिफ्लेक्शन समझ में आ गया, यहां पे रिफ्लेक्शन कैसे होगा? मैं तो यहां से, मैं तो यहां से वेव फेंक रहा हूं, बांसुरी बजाते हो ना, बांसुरी जरूरी नहीं है कि एक एंड पे बंद हो, हो सकता है कि बांसुरी आपकी दूसरे एंड से खुली हुई भी हो, ठीक है, हो सकता है कि बांसुरी आपकी खुली भी हो, जैसे यार ये वाली बांसुरी खुली हुई है दूसरे एंड से ना, ठीक है, ओके, हाँ दिख गई, दिख गई, दिख गई, है ना, खुली है ये वाली, है ना, तो ये भी बच सकती है। अब आई एम नॉट श्योर, देखो मैंने ट्राई नहीं किया था, बट हाँ आपको पता है ऐसी बांसुरी होती है जो बच जाती है, ठीक है ना।
हाँ मतलब कुछ तो साउंड आ रही है यार, but it is not really वो सिम्फनी नहीं है तो, बट हाँ बांसुरी बजाने वाले इसको बजा देंगे, आई एम श्योर <laughs> बांसुरी बजाने वाले बजा देंगे, बट आई होप आपको समझ में आ रही है यार। यहाँ ये भी चीज बच सकती है, पहले तो आपको ये समझना पड़ेगा इसमें भी स्टेशनरी वेव बन सकती है, स्टेशनरी वेव बन सकती है, इससे भी साउंड अच्छी खासी निकल सकती है, सारे गामा पादा नीसा सब कुछ हो सकता है इसमें। बट ये कैसे होता है अब ये देखते हैं, ये कैसे होता है ये देखते हैं। सबसे पहली चीज आपको ये समझने, समझना पड़ेगा यार ये एक डेंस मीडियम है और ये एक रेयर मीडियम है, है ना, क्योंकि यार यहाँ पे ये डेंस मीडियम क्यों है और ये रेयर मीडियम क्यों है उसको समझाने के लिए एक बहुत सिंपल सी चीज बताता हूं, ठीक है। इसको ध्यान से देखो, इस ओपन एंड को देखो, this is an open end, ठीक है ना। अब आप यार ध्यान से देख सकते हो यार यहाँ पे एक एंटी नोड होगा, ऑब्वियसली बात है क्योंकि ओपन है। तो आप देख सकते हैं कि यार यहाँ पे जो एयर मॉलिक्यूल्स हैं, ठीक है, यहाँ पे जो एयर मॉलिक्यूल्स हैं ये चार बनाए यहाँ पे, ये ऐसे ऐसे एस एच एम करेंगे, ये ऐसे ऐसे एस एच एम करेंगे। आई होप आपको ये बात समझ में आ रही है, ऐसे ऐसे एस एच एम करेंगे, ठीक है। बट यार यहाँ वाले जो, अ, पार्टिकल्स होंगे ये बेसिकली ये थोड़े आराम से फैल फैल के एस एच एम कर सकते हैं, क्योंकि यार यहाँ पे ज्यादा स्पेस है, यहाँ पे ज्यादा स्पेस है तो ये फैल जाएंगे थोड़ा सा ना, ये थोड़ा सा फैल जाएंगे। I hope आपको ये बात समझ में आ रही है, ठीक है। तो यार क्लियरली दिख रहा है कि यार यहाँ पे, यहाँ पे ये, ये जो साउंड वेव है ये रियलाइज कर लेगी, साउंड वेव रियलाइज कर लेगी, ओ my God, अरे यार वो रियलाइज कर लेगी कि भाई मैं तो डेंस मीडियम में थी, मैं तो डेंस मीडियम में थी, अब मैं फैल सकती हूँ, मतलब मैं डेंसर से रेयरर जा रही थी, तो रिफ्लेक्शन हो जाएगा, ठीक है, तो रिफ्लेक्शन हो जाएगा। I hope आपको ये बात समझ में आ गई है, है ना, डेंसर से रेयरर तो रिफ्लेक्शन हो जाएगा। और यार ये क्या है, ये एक फ्री एंड की तरह होगा, ये एक फ्री एंड की तरह होगा, जो एक रेयरर, डेंसर से रेयरर, ये फ्री एंड की तरह एक्ट करता है, तो एक इंसिडेंट जो होता है वही रिफ्लेक्टेड भी इसी डायरेक्शन में होता है, तो कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस ही होता है। देखो क्रेस्ट से क्रेस्ट मिलती है, वहां पे क्रेस्ट से ट्रफ मिल रही थी, ठीक है ना। तो अब आपको ये चीज समझ में आ गई कि यार ये डेंसर है, ये रेयरर है, ये डेंसर है, प्लीज अंडरस्टैंड this, है ना। ये आपका डेंसर है, यहां पे लिख दो डेंस है और ये रेयर है। अब डेंस और रेयर है, ठीक है, ध्यान से देखिए बच्चों, ये डेंस से रेयर में जा रही है वेव, तो यार ये वेव जाएगी ऐसे और आएगी भी ऐसे, रिफ्लेक्शन होके आएगी भी ऐसे। I hope आपको ये बात समझ में आ रही है। और यार यहां पे हो जाएगा कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस, यहां पे हो जाएगा कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस, ठीक है, ओपन एंड पे हो जाएगा कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस। तो यार इसलिए यहाँ पे एंटीनोड होता है, ए और ए आपको टू ए दे देगा, ए और ए आपको टू ए दे देगा। I hope आपको ये बात समझ में आ रही है। ये एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है, ये एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है, क्या आप देख पा रहे हो? देखो यार ये ओपन एंड है ना, ये ओपन organ pipe का ही एग्जाम्पल है, देख रहे हो यहाँ पे पार्टिकल्स पूरा पूरा एसएचएम कर रहे हैं, है ना, यहाँ पे पूरा खुल खुल के एसएचएम कर रहे हैं, है ना, यहाँ पे ज्यादा एसएचएम है, यहाँ पे नोड है, यहाँ पे पार्टिकल्स मूव नहीं कर रहे हैं, एयर मॉलिक्यूल्स यहाँ पे मूव नहीं कर रहे हैं, ठीक है। इसको बड़े में दिखा देते हैं, बड़े पर्दे पे दिखा देते हैं। Look at this, this is an open organ pipe, this is an open organ pipe, जहां पे, अ, ये देखो ये वाला, ये, ये एंटी नोड है, ओपन एंड है ना, यहाँ पे पूरा बड़ा बड़ा एसएचएम हो रहा है, देखो बड़ा बड़ा एसएचएम हो रहा है ना, इसको ऐसे डिपिक्ट कर सकते हैं। और यार यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे छोटा वाला एसएचएम हो रहा है। अब इसी वेव को बनाएंगे कैसे? नमो सर एक, एक, एक चैलेंज लेते हैं, एक चैलेंज लेते हैं, इसी को बना देते हैं। अभी जो मैं इतना बना रहा था ना ये यहाँ पे, ये I was actually making all of these things, एक इस, इस पे बना के दिखाते हैं, है ना। Let's try to make it over this, ठीक है। तो मैं थोड़ा सा इरेजर विरेजर, अरे भाई साहब, है ना, इरेजर वगैरह यूज कर लेते हैं अपन यहाँ पे, ठीक है।
इरेजर ले लेते हैं, इसको मिटाते हैं मिटाते हैं मिटाते हैं। ओके क्लियर है, ठीक है। यहाँ अब ध्यान से देखना, ध्यान से देखना, यहाँ पे, यहाँ पे क्या ज्यादा एम्पलीट्यूड वाला एसएचएम हो रहा है, ज्यादा एम्पलीट्यूड वाला, ये सारे पार्टिकल ज्यादा एम्पलीट्यूड वाला एसएचएम कर रहे हैं, ठीक है। और यार यहाँ पे एक नोड है, तो यार यहाँ पे एक नोड है, तो यार ये नोड बना दो बड़ा सा, है ना। और यार यहाँ पे भी एक नोड है, यहाँ पे भी एक नोड बना दो बड़ा सा, यहाँ पे भी नोड है, यहाँ पे भी पार्टिकल्स मूव नहीं कर रहे, यहाँ पे भी एक नोड बना दो बड़ा सा, ठीक है ना। बड़ा सा नोड बना दिया। अब लाल से बनाते हैं, लाल से, है ना। तो बेसिकली ये एंटी नोड से नोड बना, ये देखो स्टेशनरी वेव बना रहा हूं मैं, ऐसे ही बनाते थे ना अपन, स्ट्रिंग में भी ऐसे ही बनाते थे, ठीक है, ऐसे ही बनाते थे। तो बेसिकली जब हम प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे तो हमें ये बनाना आना चाहिए। मतलब देखो यार यहाँ पे नोड है, मतलब यहाँ पे पार्टिकल्स देखो इस लाइन पे मूव नहीं कर रहे, ये देखो ये बड़ा सा एम्पलीट्यूड है ना, तो यार यहाँ पे पार्टिकल ज्यादा, यहाँ पे जितने भी पार्टिकल्स हैं इस लाइन पे वो बड़ा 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 एसएचएम करेंगे। I hope अब आपको ये दिख रहा है, ठीक है, अब आपको ये दिख रहा है। ये लोएस्ट फ्रीक्वेंसी डेफिनेटली नहीं है, ये लोएस्ट फ्रीक्वेंसी डेफिनेटली नहीं है, क्योंकि अगर एक ओपन organ pipe की बात करूं मैं, अब अगर एक ओपन organ pipe की बात करूं तो मुझे पता है ओपन organ pipe में जो सबसे छोटी वेव, मतलब छोटी फ्रीक्वेंसी वाली वेव डाल सकता हूं, ये एक एंटी नोड है, ये एक एंटी नोड है, दो एंटी नोड्स के बीच में एक नोड होती है। ये सबसे छोटी वेव, सबसे छोटी फ्रीक्वेंसी जो मैं फिट कर सकता हूं वो ये होगी, सबसे छोटी फ्रीक्वेंसी दो एंटी नोड के बीच में एक नोड है, तो ये तो पक्का है, इतना तो होगा ही होगा मिनिमम। तो यार ये बेसिकली सबसे छोटी फ्रीक्वेंसी पॉसिबल है, ठीक है। अब next possible, next possible frequency क्या हो सकती है कि एक नोड नहीं, दो नोड डाल तू, दो नोड डाल तू, है ना, एक नोड यहां पे डाला, एक नोड यहां पे डाला, और ऑब्वियसली बात है ये नोड है, नोड है, तो दो नोड्स के बीच में भी एक एंटी नोड होता है, तो एक, एक और एंटी नोड आ गया। तो basically this is the next possible frequency, ठीक है। अब यार ये प्रैक्टिस के साथ आता है, सही, सही बताओ ना, ये प्रैक्टिस के साथ आता है बनाना, ठीक है, क्लियर है, इज दिस क्लियर? ये सेकंड पॉसिबल फ्रीक्वेंसी, ये सारी चीजें करेंगे, बड़ा मजा आने वाला है। वेव्स को फिट करना आना चाहिए, and this is how I will make this interesting for you. Interesting नहीं बनेगा तो मजा नहीं आएगा, फिर तो फॉर्मुले रट ले तू, मैं खुद ही बोलूंगा फॉर्मुले रट ले, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट मैं नहीं चाहता कि तुम फॉर्मुले रटो, क्योंकि मैंने नहीं रटा। अगर मैं इसके बिना कर सकता हूं यार, तुम सोचो यार, मैं तो मतलब मेरी तो उम्र कितनी ज्यादा है यार तुमसे, है ना, ठीक है। तो यार then you can definitely do it. तुम्हारा ब्रेन ज्यादा चुस्त है, तुम्हारा ब्रेन ज्यादा फास्ट है, ठीक है ना। अब इसको देखो, ओपन organ pipe में यार ये यहां पे, यहां पे एकदम से, अ, ये साउंड वेव रियलाइज करती है, वो डेंसर से रेयरर, यहां पे मैं फैल पा रहा हूं, वेव ने रियलाइज किया रेयरर है, है ना, वेव ने रियलाइज किया रेयरर है, रिफ्लेक्शन हो गया, है ना, वेव ने रियलाइज किया रेयरर है, रिफ्लेक्शन हो गया, ठीक है, अंडरस्टैंड, ये होता है नेचर में, है ना, डेंसर से रेयरर है तो रिफ्लेक्शन हो गया, और जैसे रिफ्लेक्शन हुआ तो ये जो इंसिडेंट और रिफ्लेक्टेड वेव थी, तुमने यहां से साउंड फेंकी, तुमने ये इंसिडेंट साउंड फेंकी, प्लीज अंडरस्टैंड, तुमने ये इंसिडेंट साउंड फेंकी और यार ये रिफ्लेक्टेड साउंड आई, ये दोनों करेंगे, ये दोनों स्ट-, स्टेशनरी वेव बनाएंगे, नहीं तो स्टेशनरी वेव नहीं बनती, नहीं तो स्टेशनरी वेव नहीं बनती, ठीक है जी। ओके, अब इसको देखते हैं। तो आपको ये पता है यार यहां पे ये ओपन एंड है तो ये एंटी नोड होगा। अब ये बिल्कुल ऐसे ऐसे देखा करो, जहां ओपन है वो एंटी नोड, जहां पे क्लोज्ड है, जहां पे पकड़ रखा है वो नोड है, वो हिल नहीं सकता, ये तो खुला हुआ है, ये भी खुला हुआ है। I hope आपको ये बात समझ में आ रही है, ठीक है। तो इसमें कौन सी कौन सी वेव्स आप फिट कर सकते हो, जस्ट इमेजिन दो नोड्स के बीच में एक एंटी नोड, ए, दो एंटी नोड्स के बीच में एक नोड होता है, तो this is the minimum possible frequency possible, है ना, है ना, लीस्ट फ्रीक्वेंसी, है ना। तो लीस्ट स्मॉलेस्ट फ्रीक्वेंसी लिख देता हूं, है ना, smallest, uh, smallest frequency, smallest frequency, ठीक है। अब मैं यहां पे ड्रॉ कर रहा हूं ब्लू कलर से, ठीक है, ब्लू कलर से ड्रॉ कर दिया। उसके बाद अपन एक काम करते हैं, अपन ग्रीन लेते हैं, next big, next big frequency, इसके बाद जो सबसे बड़ी फ्रीक्वेंसी है वो बनाते हैं। तो अभी तो यार यहाँ पे एक ही नोड थी, अब दो नोड वाली वेव बनाते हैं, है ना, ये दो नोड वाली जिसमें दो नोड होंगी, है ना, जिसमें दो नोड्स होंगी, तो यार वो कुछ ऐसी दिखेगी। और ये तो एंटी नोड रहेगा, ये तो फिक्स्ड रहेगा एंटी नोड इसमें भी, है ना, इसमें भी एंटी नोड फिक्स्ड रहेगा, ठीक है। I hope समझ में आ गई तुम्हें बात। तो this is the next possible frequency, और ये सब डिटेल में देखते रहेंगे, बड़ा मजा आने वाला है, बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है, ठीक है। अब ये सारे फॉर्मूले बहुत सारे बच्चे रट लेते हैं, ओ वी बाय फोर एल, ओ ये तो बिल्कुल वैसा ही है sir, one by four L into under root of T by mu, but under root of T by mu string में वेव की वेलोसिटी थी। यहां पे जो साउंड वेव की वेलोसिटी होगी वो वेलोसिटी ऑफ साउंड होगी, 340 या जो भी है, एयर में 340 के आसपास होती है ना, ये velocity, velocity of the wave, sound wave है ना, इसमें इसको साउंड वेव चलाते हैं, organ pipe साउंड वेव से चलते हैं, ठीक है ना। तो साउंड वेव है, प्लीज अंडरस्टैंड। यहाँ पे वेलोसिटी वी वी वी, और यार ये फॉर्मूला क्या है, वी बाय फोर एल, फिर ये three V by four L, ये फाइव वी बाय फोर एल, ये फॉर्मूले आते हैं ना। तो यार ये आपको पता है 1 3 5 है ना, ये फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी होती है। तो आपको पता है यार यहाँ पे ऑड हार्मोनिक्स एग्जिस्ट करते हैं। तो यार जहां पे भी एसिमेट्रिक चीजें होती हैं, एसिमेट्रिक, अब यार वो एसिमेट्रिक नहीं था, दो एक वायर वाला जो केस था ना, one by two L under root of T by mu, fundamental frequency जिसमें वो थी, तो यार वो बेसिकली एक सिमेट्रिक केस था, है ना, वो एक सिमेट्रिक केस था, उसमें सारी हार्मोनिक्स एग्जिस्ट करती हैं। तो ये एक सिमेट्रिक केस नहीं है। सिमेट्रिक के केस कौन सा है, ओपन वाला, जो दोनों साइड से ओपन है, वहां पे वही वाली फ्रीक्वेंसी के फॉर्मूले आ जाएंगे, बस under root of T by mu की जगह वी लिख देना खाली, ठीक है ना, ओके क्लियर है। और यार यहां पे वो दूसरा वाला केस आ जाता है जहां पे एक एंड, अ, अ, रोप का एक एंड फिक्स्ड होता है और दूसरे, दूसरा वाला एंटी नोड होता है, ठीक है। चलो अब इसको देखते हैं, अब इसके सारे फॉर्मूले निकालते हैं। इज एवरीवन रेडी? इसके सारे फॉर्मूले निकालने के लिए सब रेडी हो? ठीक है। अब मुझे बस जल्दी से बताओ, stationary wave in a closed organ pipe minimum possible frequency मैं निकालना चाहता हूं, फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी मैं निकालना चाहता हूं, फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी या least possible frequency, least possible frequency मैं निकालना चाहता हूं, लीस्ट पॉसिबल फ्रीक्वेंसी मैं निकालना चाहता हूं। इसको अपन एफ नॉट से भी डिनोट करते हैं, इसको अपन एफ नॉट से भी डिनोट करते हैं। तो यार अब मुझे एक चीज जल्दी से बताओ बच्चों, है ना, अगर ये ओपन एंड है और यार ये क्लोज्ड एंड है, तो यार ये मैंने एक closed organ pipe बना दिया, ये मैंने closed organ pipe बना दिया, तो मुझे पता है ये क्लोज्ड एंड है, तो मैं इसको नोड लिख देता हूं प्रॉपर्ली, है ना, ये एक नोड है फॉर श्योर। यहां पे मैं बोल देता हूं यार ये एक एंटी नोड है क्योंकि ये ओपन है, मुझे इतना पता है। अब मुझे यार एक और, एक और वो पिक्चर बना दो, हमेशा एक पिक्चर बना देते हैं हम, स्टेशनरी वेव कैसी दिखती है, ऊपर ऊपर नीचे ऊपर नीचे, है ना, उसमें पत्तियां होती हैं बहुत सारी, है ना, तो वैसे एक बना दो, चलो, है ना, एक बना दो और देखो सबसे छोटी कौन सी फिट कर सकते हो। बहुत ही इंटरेस्टिंग बनाने वाले मा-, मामला है ना। तो ये एक स्टेशनरी वेव है ना, ये एक स्टेशनरी वेव फोटो है, ऐसी कुछ दिखती है स्टेशनरी वेव। यहाँ पे ये नोड है, यहाँ पे ये नोड है, यहाँ पे ये नोड है, node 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 node, ठीक है, node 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 node. अब देखो जल्दी से, अब इस नोड में, अब इस नोड में ये नोड है, ये नोड है, ये नोड है, ये नोड है, ये एंटी नोड है, ये एंटी नोड है, ये एंटी नोड है, ये एंटी नोड है और ये नोड है।
तो यार अब तुम्हें पता है यार यहाँ पे ये नोड है, ये एंटी नोड है, सबसे छोटा टुकड़ा कौन सा पकड़ सकते हो, सबसे छोटा टुकड़ा कौन सा पकड़ सकते हो, ये सबसे छोटा टुकड़ा होगा सर, एक नोड और एक एंटी नोड का इंस्टेंट यहाँ से पकड़ते हैं, ये सबसे छोटा टुकड़ा होगा, स्मॉलेस्ट टुकड़ा पॉसिबल, स्मॉलेस्ट टुकड़ा पॉसिबल, बट स्मॉलेस्ट टुकड़ा सबसे बड़ी फ्रीक्वेंसी, सबसे बड़ी वेवलेंथ होगी, ये सबसे छोटी फ्रीक्वेंसी और सबसे ज्यादा वेवलेंथ। देखो अब उसी टुकड़े को इसमें फिट करने की कोशिश करो, उसी टुकड़े को इसमें फिट करने की कोशिश करो, तो आप बोलोगे ओके सर फिट कर लिया, सर फिट कर दिया, सर कभी ऐसे कभी ऐसे, है ना, समझ गए मेरी बात, समझ गए, है ना। मान लो एक स्ट्रिंग की तरह मान लो इसको ना, ऐसे ऐसे, ये एक स्टेशनरी वेव बन गई, है ना। मतलब यहाँ पे मॉलिक्यूल्स बिल्कुल हिलेंगे नहीं, यहाँ पे इतना बड़ा एम्पलीट्यूड करेंगे, यहाँ पे बहुत बड़ा बड़ा इतना बड़ा एम्पलीट्यूड, है ना, समझ गए, इतना बड़ा एम्पलीट्यूड करेंगे यहाँ पे, है ना, समझ गए, नोड एंटी नोड। तो यार ये आपने क्या डाल दिया, ये सबसे बड़ी वेवलेंथ क्यों है? अब आप बोलोगे ये सबसे बड़ी वेवलेंथ क्यों है? अब मैं तुम्हें बताता हूँ सबसे बड़ी वेवलेंथ क्यों है। अरे क्योंकि यार तुम खुद देखो यार, ये लेंथ एल गिवन थी तुम्हें, है ना, प्लीज अंडरस्टैंड दिस, ये लेंथ एल गिवन थी, एल कैपिटल में दे रखा है, ठीक है, ये लेंथ एल तुम्हें गिवन थी, ठीक है, ये लेंथ तुम्हें एल गिवन थी, ठीक है ना। और ये इतनी बड़ी लेंथ में तुमने खाली वन फोर्थ लैम्डा, ये तो बहुत बड़ी वेवलेंथ है ना, देखो, देखो पूरा लैम्डा, ये, ये एक वेवलेंथ होती है, this is one wavelength, one lambda, इसकी लेंथ वन लैम्डा होती है। तो तुम देखो इसमें तो आधा क्रेस्ट है, आधा क्रेस्ट है, पूरा क्रेस्ट बनाओ, और फिर तुम यार यहाँ पे भी बनाओ, इतनी बड़ी वेवलेंथ, सबसे छोटा पीस सबसे बड़ी वेवलेंथ, तुमने देखा लैम्डा बाय फोर खाली एल है, ठीक है। तो यार यहाँ से तुमने विजुलाइज करके एक चीज बोली, यहाँ से तुमने विजुलाइज करके एक और चीज बोली, ये सिंपल फॉर्मूला लगाना पड़ता है, v is equals to F lambda, ठीक है ना। तो यार यहाँ पे ये फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी होगी, सबसे छोटी फ्रीक्वेंसी, क्योंकि तुम्हें पता है v is equals to F lambda होता है, तो वेलोसिटी तो velocity of sound in air is v, अब ये तो कांस्टेंट है 340 मान लो, है ना। अब देखो इसमें एफ मतलब v, F is frequency is equals to v by lambda, तो frequency is inversely proportional to lambda. सबसे बड़ी वेवलेंथ मतलब सबसे छोटी फ्रीक्वेंसी, या सबसे छोटा पीस, सबसे छोटा, इस केक का सबसे छोटा पीस मतलब सबसे छोटी फ्रीक्वेंसी, ठीक है ना, सबसे छोटी फ्रीक्वेंसी। तो तुमने ये लेंथ एल बोल दी, तो यार यहाँ से तुम्हें ये समझ में आया कि लेंथ एल क्या है, इसकी कोई औकात नहीं है, लैम्डा बाय फोर है, ये lambda by four, lambda by four, lambda by four, lambda by four, इसमें पूरा एक लैम्डा बन रहा है। तो यार यहाँ पे तुमने ये कर दिया लैम्डा बाय फोर, यहाँ से तुम्हें समझ में आया कि जो वेवलेंथ है वो फोर एल के बराबर है। अब यार तुम्हें लेंथ पता थी, तुम्हें, तुम्हें बेसिकली इस organ pipe की लेंथ पता थी, है ना, तुम्हें बेसिकली अपने organ pipe की लेंथ पता थी, तुम्हें वेलोसिटी इन एयर पता थी, ठीक है, वी थ्री फोर्टी जो भी है, चलो बहुत बढ़िया, यहां से तुम एक सक्सेस, सक्सेस तुमने पा लिया, ये तुमने निकाल लिया, ये तुमने निकाल लिया, और वी तुम्हें गिवन है, ठीक है, वी तुम्हें गिवन है। तो फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी क्या हो गई, फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी क्या हो गई बच्चों, फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी हो गई, फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी हो गई v by lambda, which is what, v by four L. याद है v by four L, यहाँ पे जो फॉर्मूला लिखा था, कैसे कितना आसानी से डिराइव हो गया v by four L, but ऐसे ही करना तभी मजा आएगा। Frequency minimum, minimum possible frequency क्या है, v by four L, minimum possible frequency है v by four L, velocity of sound in air upon four L, जो भी एयर है, एच टू ओ है, जो भी है, ठीक है ना।
एच टू है या जो भी है ना, ठीक है, वी बाय फोर एल। अब यार एक interesting fact, interesting fact, this is also equal to one times F naught. ये फालतू स्टेप होता है सबसे ज्यादा, है ना, वन टाइम्स फंडा-, fundamental frequency, one times fundamental frequency. So इसको हम बोलेंगे एफ वन ऑल्सो या first harmonic. This is also the first harmonic, this is also the first harmonic, ठीक है। हमेशा ध्यान रखना इसको, हमेशा फ्रीक्वेंसीज कैसे एग्जिस्ट करती हैं, हर एक, हर एक इंस्ट्रूमेंट के लिए फ्रीक्वेंसीज ऐसे एग्जिस्ट करती हैं, fundamental frequency, least possible frequency, उसके बाद जो बड़ी फ्रीक्वेंसी होती है वो होती है फर्स्ट ओवरटोन, फिर सेकंड ओवरटोन, फिर थर्ड ओवरटोन, मतलब fundamental first overtone, second overtone, third overtone, ये सारी ओवरटोन सारी एग्जिस्ट करती है हमेशा। But harmonics, harmonics are not reliable यार, है ना, कभी ऑड करती हैं कभी पूरी करती हैं, तो यार उनका बहुत ही इनकंसिस्टेंट सा रहता है, ठीक है ना। तो ये आपने लिख दिया, बहुत मजेदार। चलो अब हम नेक्स्ट पॉसिबल फ्रीक्वेंसी ढूंढते हैं। नमो सर, अब हम नेक्स्ट पॉसिबल फ्रीक्वेंसी ढूंढते हैं, फर्स्ट ओवरटोन। सर एक काम कर देते हैं, सर वो पिक्चर बना देते हैं, बड़ा मजा आया था उस पिक्चर के साथ, है ना। ये देखो एक, एक वेव का, वो स्टैंडिंग वेव का एक पिक्चर बना देते हैं, ठीक है। ये स्टैंडिंग वेव का पिक्चर बना दिया आपने, ये नोड बनाया, ये भी एक नोड है, ये भी एक नोड है, ये सारी नोड्स हैं। इज दिस क्लियर? ये सारी की सारी नोड्स हैं, node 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 node, है ना। जल्दी से देखो, anti node, anti node, anti node, ठीक है। अब नेक्स्ट पॉसिबल फ्रीक्वेंसी फिट करते हैं, वो ये वाली होगी, वो ये वाली होगी, उसमें पहले में एक नोड थी, अब यार इसमें दो नोड है, ठीक है। ध्यान से देखो कैसे फिट की। अब स-, यहाँ पे ऐसे बनाया था ना, चलो ये ओपन organ pipe है, ध्यान से देखिए बच्चों, ये यहाँ से क्लोज्ड है, यहाँ से क्लोज्ड है, यहाँ से ओपन है। तो यार अब आपको पता है क्योंकि ये क्लोज्ड एंड है, सिंपल ध्यान रखना, ये क्लोज्ड एंड है तो यार ऑब्वियसली बात है रिजिड एंड है, ये एक नोड है, ये ओपन है, ये एक एंटी नोड होगा, एक एंटी नोड होगा। तो फंडामेंटल हमने कैसे फिट की थी, एंटी नोड और एंटी नोड के बीच में हमने ये सबसे छोटा पीस उठाया था, ये थी आपकी फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी, ये थी आपकी फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी। बट अब हम ये वाली नहीं उठाएँगे जी, अब हम ये वाली नहीं उठाएँगे, ये हरी वाली हम नहीं उठाएँगे, अब हम लाल वाली उठाएँगे। अब हम नोड और ये वाला एंटी नोड ले लेंगे, है ना। अब हम ये वाला बड़ा पीस उठाएँगे, ये वाला बड़ा पीस उठाएँगे, ये हो गया आपकी एफ फर्स्ट, मतलब नेक्स्ट पॉसिबल फ्रीक्वेंसी, पहले एफ नॉट फिर एफ फर्स्ट, फर्स्ट ओवरटोन हमेशा, ठीक है ना। इसमें यहाँ पे नंबरिंग कैसे होती है फ्रीक्वेंसी किसी भी चीज की, जीरो फिर फर्स्ट ओवरटोन, फिर सेकंड ओवरटोन, फिर थर्ड ओवरटोन, वैसे ना। तो चलो एफ फर्स्ट निकालते हैं, नेक्स्ट पॉसिबल फ्रीक्वेंसी निकालते हैं, नेक्स्ट, नेक्स्ट ऑसिलेशन फ्रीक्वेंसी निकालते हैं, ठीक है। तो ऑब्वियसली बात है इसमें, इसमें एक नोड और एक और नोड आ गई, ठीक है, एक और नोड ऐड करो, ठीक है ना। ऑब्वियसली बात है बीच में मत करना क्योंकि नोड नोड फिर यार यहाँ पे भी नोड होनी चाहिए, तो एवरीवन प्लीज अंडरस्टैंड, नोड थोड़ी इसके पास बनाना, नोड थोड़ी इसके पास बनाना, जैसे मैंने अभी बनाई है, जैसे मैंने अभी बनाई है, तो है ना, समझ गए मेरी बात, है ना। तो ये नोड उसको बन, बन, बनाए बिना भी तुम इसको ऐसे एग्जीक्यूट कर सकते हो, ये नोड हो गई, ये भी नोड हो गई, ठीक है जी, ओके, हटाओ हटाओ, ठीक है। अब यार इसको फिट करते हैं, इसको फिट करते हैं, नोड नोड के बीच में एक एंटी नोड भी होगी, ठीक है, तो ये वाली वो फ्रीक्वेंसी है, ये वाली वो फ्रीक्वेंसी है, टंग टंग, एक एक डॉटेड बनानी चाहिए, है ना, एक डॉटेड बनानी चाहिए, ठीक है ना। जैसे स्ट्रिंग, स्ट्रिंग अगर यहाँ पे है तो यहाँ पे नहीं है, ऐसे ऐसे ये स्ट्रिंग, अगर ये स्ट्रिंग होती तो ये ऐसे ऐसे ऑसिलेट करती है ना, एयर, एयर का अलग होता है, वो एयर बना नहीं सकते, तो इसलिए हम ये बनाते हैं, डिपिक्ट ऐसे करते हैं इसको मैथमेटिकली या ग्राफिकली, ठीक है जी। अब यार यहाँ पे एक ऑब्जर्वेशन है सर, यहाँ पे एक ऑब्जर्वेशन है, आपके पास लेंथ है, आपका ही, अ, ये यंत्र है, तो आपको पता होगी आपके यंत्र की लेंथ क्या है, आपको पता है जिस ब्रह्मांड में आप रह रहे हो या जिस, अ, धरती पे आप रह रहे हो उसकी, उसमें अभी साउंड की वेलोसिटी क्या है, ठीक है, वो वेलोसिटी v है, v और l पता है, इसकी फ्रीक्वेंसी निकालिए, इसकी फ्रीक्वेंसी निकालिए। यहां से एक ऑब्जर्वेशन जो बहुत बहुत ही मस्त ऑब्जर्वेशन है, आप देख सकते हो यार ये एक लैम्डा होता है, हमेशा ध्यान रखना ये एक लैम्डा होता है। तो चलो यार इसको मेजर करते हैं, मेजर करते हैं, लैम्डा बाय फोर और ये लैम्डा बाय टू, ठीक है, समझे मेरी बात, लैम्डा बाय टू और ये lambda by four, is this clear, is this clear? बिल्कुल, लैम्डा बाय टू है ना, एक क्रेस्ट है लैम्डा बाय टू और ये लैम्डा बाय फोर है ना, समझ गए मेरी बात। तो यार ये कितना हो गया, यार यहां से मैं क्लियरली बोल सकता हूं length is equal to three lambda by four है ना, length is equal to three lambda by four, और मुझे पता है कि यार, अ, F is equal to V by lambda हम यूज करने वाले हैं, V is equal to F lambda जो होता है या V is equal to nu lambda जो होता है, ठीक है। अब जल्दी से देखो एफ फर्स्ट क्या होगा, ये फर्स्ट ओवरटोन है, बिल्कुल है सर, ये फर्स्ट ओवरटोन है, बिल्कुल है, लिखो F first is equals to velocity upon lambda in this case, इस केस में लैम्डा क्या है बच्चों, इस केस में लैम्डा है फोर एल बाई थ्री, ठीक है, फोर एल बाई थ्री। तो अब आप यार यहां पे फोर एल बाई थ्री डालो, वी बाई फोर एल, और यार यहां पे आ गया थ्री। अब यार ये हमने देखा था, ये हमने किया था previously, we did this, this was the fundamental frequency, this was the fundamental frequency. तो आपने देखा फर्स्ट ओवरटोन का फॉर्मूला आया three V by four L, three V by four L है ना, थ्री वी बाई फोर एल, और ये फंडामेंटल का तीन गुना है, डबल नहीं है, तीन गुना है। यही तो प्रॉब्लम हो गई, harmonics are always, harmonics are always धोखेबाज, हाँ, समझ गए, हमेशा ये धोखेबाज होती है। ये थ्री टाइम्स एफ नॉट हो गई, मतलब अगर थ्री टाइम्स एफ नॉट हो गई मतलब क्या है, मतलब ये है थर्ड हार्मोनिक, मतलब this is the third harmonic. Third harmonic को कैसे लिखते हैं, how do we also depict third harmonic, F और नीचे एक नंबर थ्री। मैंने बताया था ये मेरा कन्वेंशन है, किताबों में पता नहीं कुछ भी होता है यार, है ना। अगर नंबर लिखा है मतलब हार्मोनिक, थर्ड हार्मोनिक, अगर, अगर ये लिखा है रोमन तो मतलब फर्स्ट ओवरटोन, ये क्या है फर्स्ट ओवरटोन, हमेशा इसको फॉलो करना, हमेशा लाइफ में सुखी रहोगे। आगे बढ़ते हैं, सेकंड ओवरटोन, नमो सर सेकंड ओवरटोन भी बता दीजिए, सेकंड ओवरटोन भी बता दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, है ना। ये मैंने ओपन organ pipe यहां पे रखा, लगाया, ओपन organ pipe मैंने यहाँ पे लगाया, ध्यान से देखिए। और अब मेरी नेक्स्ट पॉसिबल वेव क्या होगी, यहीं पर इसी फिगर में देख लेते हैं। नेक्स्ट पॉसिबल वेव क्या होगी, लाइट ब्लू कलर से नोड, और ये वाली अब एंटी नोड ले लेते हैं, है ना, ये वाली, है ना। तो यार ये मेरी एफ सेकंड हो जाएगी, सेकंड ओवरटोन, सेकंड ओवरटोन ये वाली होगी, ठीक है ना, जिसमें मेरी तीन नोड्स आएंगी, ऐसे है ना, तीन नोड्स आएंगी जिसमें मेरी, चलो बना लेते हैं, तीन नोड्स आएंगी। तो यार यहाँ पे मैंने एक नोड बना दी, ठीक है, फिर मैंने यार यहाँ पे एक नोड बना दी, है ना, समझे, फिर मैंने यार यहाँ पे एक नोड बना दी। अब आपको पता है ये तो एंटी नोड होती ही होती है, ये तो फिक्स्ड है, ये एंटी नोड है। बट यार अब आपने यार यहाँ पे तीन नोड्स बना दी, पहली वाली में एक ही नोड थी, पहली वाली फ्रीक्वेंसी में एक ही नोड थी, इसमें दो नोड्स हो गई, इसमें तीन नोड्स हो गई। ऐसे आप फ्रीक्वेंसी में आगे आगे बढ़ते जा रहे हो, आगे आगे बढ़ते जा रहे हो। अब हम इसको लाइट ब्लू से बनाएंगे, मैं, हाँ, मैंने बताया था लाइट ब्लू से बनाएंगे बिल्कुल, ठीक है, यस देखो, है ना, नोड, और यार दो नोड्स के बीच में एक एंटी नोड होगी ही होगी, है ना, दो नोड्स के बीच में एक एंटी नोड होगी ही होगी, एंटी नोड, एंटी नोड, और ये भी ब्लैक से लिख देते हैं एंटी नोड। अब ऑब्जर्वेशन, भाई ऑब्जर्वेशन का टाइम आया है, ऑब्जर्वेशन का टाइम आया है। ये जो लेंथ है, ये जो लेंथ है ये किसके बराबर दिख रही है यहाँ पे, ये जो लेंथ है ये किसके बराबर दिख रही है, यहाँ पे वेलोसिटी भी let's say velocity is v, length किस चीज के बराबर दिख रही है, थोड़ा सा लेंथ को नापो, थोड़ा सा लेंथ को नापो, ये एक वेवलेंथ होती है, ये एक लैम्डा होता है, ठीक है, चलो कोई बात नहीं है। तो यार ये एक लैम्डा हो गई, क्रेस्ट और ट्रफ, और ये आधी क्रेस्ट है, है ना, ये बेसिकली लैम्डा बाय फोर, तो बेसिकली ये कितना हो जाएगा, lambda plus lambda by four, तो ये कितना हो गया फाइव लैम्डा बाय फोर। यहां से आपने रियलाइज किया कि इस फ्रीक्वेंसी में, ठीक है, frequency F first, F second sorry, है ना, इज वेलोसिटी तो इसमें भी यही रहेगी, और यार यहां पे लैम्डा निकालना है, लैम्डा इस केस में क्या आ रहा है four L by five, four L by five, जब आप इसको यहां पे डालोगे, ठीक है, तो ये क्या आ जाएगा five V by four L. Previously हमने किया था, प्रीवियसली हमने किया था कि फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी होती है वी बाय फोर एल, तो यार ये फ्रीक्वेंसी क्या आ गई फाइव टाइम्स एफ नॉट, मतलब ये यंत्र जो है ये एफ नॉट पे, मतलब इसकी फ्रीक्वेंसीज क्या क्या है, इसकी फ्रीक्वेंसी है एफ नॉट, फिर थ्री एफ नॉट, फिर फाइव एफ नॉट, मतलब ये एक, ये सिमेट्रिक नहीं था, समझे ना मेरी बात, इसमें ये ऑड था थोड़ा सा बेसिकली, समझो, है ना। तो मतलब that is not the reason how you can explain this, but हाँ आपने समझा कि यार यहाँ पे ऑड हार्मोनिक्स एग्जिस्ट करेंगी, यहाँ पे ऑड हार्मोनिक्स एग्जिस्ट करेंगी, एफ नॉट करेगी, फिर थ्री एफ नॉट करेगी, फिर फाइव एफ नॉट करेगी। ये एक ऑब्जर्वेशन था, it's a good observation to have. अब यार क्योंकि ये फाइव एफ नॉट है तो this can also be written as F five, है ना, एफ फाइव और fifth harmonic, this is also the fifth harmonic, This is also the fifth harmonic. Harmonic हमेशा चेक करना पड़ता है, इसीलिए मैं एंड में लिखता हूं। किताबों में फालतू में लिख देते हैं fundamental frequency is also known as the first harmonic और उसके बाद थर्ड हार्मोनिक, एकदम से कंफ्यूज हो जाता है बच्चा। तुम ऐसे स्टार्ट क्या करो, फ्रीक्वेंसीज निकालने के लिए ऐसे स्टार्ट क्या करो, है ना, पहली पॉसिबल फ्रीक्वेंसी फंडामेंटल, फिर फर्स्ट ओवरटोन, फिर सेकंड ओवरटोन। अब तुमने देखा ओ ये एफ नॉट है, ओके, अब ये थ्री एफ नॉट आ गई तो मतलब ये वन एफ, मतलब थ्री टाइम्स एफ नॉट है, तो थर्ड, थर्ड हार्मोनिक है ना, थर्ड हार्मोनिक। हार्मोनिक में थोड़ा केयरफुल रहना, बस, बस यही है, ठीक है। Sounds good but it is, uh, something you have to be careful in, ठीक है। अब यार इसके फॉर्मूले आपने निकाल लिए, अब इसके फॉर्मूले तो बहुत सिंपल है यार, ये स्ट्रिंग वाला, स्ट्रिंग वाला केस है, है ना, ठीक है। इसमें जो फ्रीक्वेंसीज आती है इसमें सारी फ्रीक्वेंसीज एग्जिस्ट करेंगी, ये एफ नॉट होगी तो ये टू एफ नॉट होगी, देख लेना, ये थ्री एफ नॉट आ जाएगी, ठीक है, आप देख सकते हो, first harmonic, second harmonic, third harmonic, this is also the fundamental frequency, first overtone, second overtone, है ना। आई होप आपको ये बात समझ में आ रही है। और इसके फॉर्मूले ऐसे आते हैं, वी बाई टू एल, है ना, जैसे one by two L under root of T by mu था, तो यार यहाँ पे वेलोसिटी, अ, मतलब वो तो स्ट्रिंग में वेलोसिटी होती है of wave, under root of T by mu, यहाँ पे वेलोसिटी ऑफ साउंड, ठीक है। इस ये आ जाएगा तुम्हारा वी बाई टू एल, ये आ जाएगा तुम्हारा वी बाई टू एल, है ना, टू एफ नॉट, तो ये टू टाइम्स, ये थ्री टाइम्स, ठीक है, ये three times. Is this clear, is this clear everyone? अरे यार ये एक्चुअली नंबर की तरह लग रहा है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है, ऐसे थ्री अलग से लिख लो, क्लियर है। तो यार ये आपके फॉर्मूले होते हैं इसके, और ये भी डिराइव कर देते हैं, ये भी डिराइव कर देते हैं, बहुत मजा आता है, कुछ कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। बस इतना सा देखो, अब मैं stationary wave in an open organ pipe बना रहा हूं, ये मिनिमम पॉसिबल फ्रीक्वेंसी मुझे फिट करनी है। तो पहले अब आप क्या करोगे, पहले तो आप शर्माओगे थोड़ा सा, है ना, पहले तो आप थोड़ा सा शर्माओगे कि चलो बना देते हैं organ pipe, ठीक है ना, फाइनली इतनी देर से हमने कुछ किया ही नहीं है, बना देते हैं, चलो बना दिया organ pipe, यहां से भी खुला है, यहां से भी खुला है, ठीक है, यहां से भी खुला है, यहां से भी खुला है, फ्रंट डोर बैक डोर। अब ये देखो ये क्या है, ये हो गई एंटी नोड, ये फ्री है, ये भी एंटी नोड होगी। एंटी नोड, दो एंटी नोड्स के बीच में एक नोड होनी ही होनी है, ठीक है, दो, एक नोड होनी ही होनी है, ये तो होनी ही होनी है, ठीक है, इस होनी को कौन टाल सकता है। अब देखो ध्यान से, अब एक फोटो बना देते हैं, स्टेशनरी वेव की एक फोटो बना देते हैं, ठीक है, स्टेशनरी वेव की एक फोटो बना देते हैं, चार पत्तियों की ये स्टेशनरी वेव बना दी, है ना। अब आपने देखा यार ये एक नोड है, और आपने देखा यार ये भी एक नोड है, आपने देखा यार ये भी एक नोड है, ठीक है। अब यार इस केक के पीस में से सबसे छोटा पीस कौन सा उठा सकता हूं जिसमें मुझे एंटी नोड, नोड और ये मिल जाए? सबसे छोटा पीस कौन सा उठा सकता हूं, जल्दी से बताओ एवरीबडी, जल्दी से बताओ, है ना। Anti node, anti node, anti node, anti node, सबसे छोटा पीस कौन सा उठा सकता हूं, है ना, सबसे छोटा पीस कौन सा उठा सकता हूं? A N A, A N A, ठीक है, जल्दी से बताओ सबसे छोटा पीस कौन सा उठा सकता हूं। एंटी नोड को ए ही लिख दो, कौन से सबसे छोटा पीस उठा सकता हूं इसमें से, कौन सा सबसे छोटा पीस उठा सकता हूं? नमो सर बेस्ट है, ए एन ए ये उठा लो, ए एन ए ये उठा लीजिए, ये सबसे छोटा पीस है। सबसे छोटा पीस मतलब सबसे छोटी फ्रीक्वेंसी, मतलब सबसे बड़ी वेवलेंथ। मतलब आप ये सोचो इतनी, इत, इतनी सी चीज को आप इतना फैला के लिख रहे हो तो बड़ी वेवलेंथ लंबी हो जाएगी ना, लंबी हो जाएगी वेवलेंथ, है ना, समझो। अब यार इसको अब आप यहां पे फिट करोगे, नाउ इसको आप यार यहां पे फिट करोगे, सबसे छोटा पीस ये है। प्लम्बर का काम करो यार, वेव फिट करो, वेव प्लम्बर बन जाओ जल्दी से, है ना, वेव प्लम्बर बन जाओ। तो आपने इसको फिट किया सर, आपने उस पीस को फिट कर दिया स्टेशनरी वेव के, फिट हो गया सर, फिट हो गया, ओके। वेव की वेलोसिटी क्या है नमो सर जल्दी बताइए, वेव की वेलोसिटी है v, ये लेंथ है एल। ऑब्जर्व करिए, ऑब्जर्व करिए यहां पे लेंथ किस चीज के बराबर है, है ना। और यार यहां आपको पता है यार ये एक लैम्डा होता है, ये एक लैम्डा होता है, और यहां पे आपको क्लियरली दिख रहा है, यहां पे आपको क्लियरली दिख रहा है यार ये एक लैम्डा बाई टू है, यार ये लैम्डा बाई टू है, तो आपको दिख रहा है L is equals to, sorry lambda by four, lambda by four, है ना, lambda by four, lambda by four, ये एक लैम्डा ऐसे कंप्लीट होती है ना, ठीक है। तो lambda by four, lambda by four, तो ये क्या हो जाएगा लैम्डा बाई टू के बराबर, है ना, length is equals to lambda by two के बराबर, है ना। अब ये, ये लैम्डा आ गया आपका टू एल के बराबर, ठीक है, लैम्डा आ गया टू एल के बराबर। Frequency is equals to V by lambda का फॉर्मूला लगाना पड़ेगा। ये कौन सी फ्रीक्वेंसी बनाई है, ये फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी बनाई है, तो उसको लिख देते हैं एफ नॉट। एफ नॉट हमेशा सबसे छोटी फ्रीक्वेंसी होती है, फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी होती है, जीरो एथ फ्रीक्वेंसी, जो भी तुम्हें बोलना है, जीरो एथ मैं बोल देता हूं मजे से, क्योंकि जीरो लगाते हैं, fundamental frequency, least possible frequency, ठीक है। और हमेशा क्योंकि F naught one F naught के बराबर होती है तो फर्स्ट हार्मोनिक भी हो जाती है, तो है ना, ये बहुत स्पेशल है, फर्स्ट हार्मोनिक के बराबर भी हो जाती है। तो ये क्या हो गया आपका वी बाई टू एल, यही फॉर्मूला, इसी की बात की थी, हाँ सर इसी की बात की थी। ओ अब ये फालतू का ड्रामा करना पड़ेगा, F naught is one times F naught, और ये वन एफ नॉट के आगे वन देखते ही आपने बोला ओ माय गॉड, तो ये आपका एफ वन के भी बराबर है, तो this is the first harmonic, this is also the first harmonic, ठीक है जी, this is also the first harmonic. अब वैसे ही अब नेक्स्ट फ्रीक्वेंसी बच्चों थोड़ा और ड्रामा होगा अभी, है ना, नेक्स्ट पॉसिबल फ्रीक्वेंसी क्या होगी, एंटी नोड, एंटी नोड, अब दो नोड्स ऐड कर दो, एक की जगह अब दो नोड्स डाल दो यहाँ पे। अब जब अगर दो नोड्स हैं, अब अगर दो नोड्स हैं, दो नोड्स वाली कौन सी, कौन सी लूं मैं, है ना, can I take this, can I take this. अब यार ये, ये एक बड़ा पीस ये वाला ले लूं, ये ले लूं, ये वाला पीस, है ना। देखो जल्दी से, ए, ए जिसमें, अ, दो नोड्स होंगी, दो नोड्स है ना, तो मैंने बेसिकली दो नोड्स ले ली और एंटी नोड यहाँ पे, दो नोड्स यहाँ पे और एंटी नोड यहाँ पे। तो यार ये मेरी फर्स्ट होगी, फर्स्ट ओवरटोन होगी। अब मैं इसको बनाने वाला हूं बच्चों, अब मैं इस वेव के पीस को बनाने वाला हूं फर्स्ट ओवरटोन। थोड़ा जल्दी से, है ना, लेक्चर को थोड़ा फास्ट करना पड़ेगा क्योंकि क्वेश्चन भी करना है, आज क्वेश्चंस करने में बड़ा मजा आने वाला है, ठीक है। सो अब हम फर्स्ट ओवरटोन को देखने वाले हैं या नेक्स्ट पॉसिबल फ्रीक्वेंसी को देखने वाले हैं या फर्स्ट ओवरटोन को देखने वाले हैं, ठीक है। अब जल्दी से देखो इसको, यहां पे हमने इसको ऐसे बंद कर दिया, ठीक है, हमने इसको ऐसे बंद कर दिया। Is this absolutely clear, is this absolutely clear, ठीक है, इज दिस एब्सोल्युटली क्लियर, जल्दी से बताओ, Is this absolutely clear, है ना? अब आप इसमें एक चीज नोटिस करो, अब एक चीज नोटिस करो इसमें कि यार ये एक नोड है, ये एक नोड है, ये दो नोड वाला बनाना है, ठीक है। तो यार आपने ये दो, एक नोड यहाँ पे ले ली, एक नोड आपने यहाँ पे ले ली, एक नोड आपने यहाँ पे ले ली, एक नोड आपने यहाँ पे ले ली, कोई प्रॉब्लम नहीं हुई है, ठीक है। और हम हाँ पर्पल कलर डिसाइड करने वाले थे, ओके फाइन, फाइन, टंग टंग, है ना। ये देखो ये नोड ऐसे बना दी तुमने, ये आपने फिट कर दी, बिल्कुल सही है, फिट कर दी, ये, ये फिट कर दी। आपको पता है यार इसमें एंटी नोड है, ये एंटी नोड है, ये नोड है, ये नोड है, और दो नोड्स के बीच में एक एंटी नोड होगा। ये नेक्स्ट पॉसिबल फ्रीक्वेंसीज आप फिट कर सकते थे। आपको बस ये पता था कि ये एंटी नोड है, ये एंटी नोड है, और दोनों, दो एंटी नोड्स के बीच में एक नोड होगी, है ना। बट ऐसा जरूरी थोड़ी है, हाँ, ऐसा जरूरी थोड़ी है कि ये एंटी नोड्स कंसेक्यूटिव वाली है। नेक्स्ट पॉसिबल पीस क्या था, ये, ये एक पीस था ए एन ए वाला। अब ये वाला पीस क्या है, ए एन ए एन ए वाला पीस है, ठीक है। अब आपको ऐसे नेक्स्ट पीस उठाना पड़ेगा। अब चलो थोड़ा सा ऑब्जर्व करिए जी, अब थोड़ा सा ऑब्जर्व करिए जी। ये एल है, ये एल है, और एल में अब everyone please notice this very very carefully, ये लैम्डा बाय फोर है, अरे यार ये लैम्डा बाय फोर है, ये लैम्डा बाय टू है और ये लैम्डा बाय फोर है। ये एक लैम्डा होता है, तो आप देख पा रहे हो ये lambda by four, lambda by two, lambda by four, L lambda के बराबर ही है, एल लैम्डा के बराबर ही है। तो आपको यहाँ से ये पता चला कि यार ये फर्स्ट ओवरटोन वाली फ्रीक्वेंसी है। इसमें आपको लिखना पड़ेगा यार यहाँ पे speed of sound is V, V by lambda, F is equal to V lambda, मतलब V is equal to F lambda होता है ना। तो अब यार जल्दी से देखो ये क्या आया, V by L, V by L, but हमने ऑलरेडी प्रीवियसली लिख के रखा, रखा था कि कौन सी हार्मोनिक होगी वो देखना पड़ेगा। तो यार ये वी बाई टू एल था, ये उसका डबल आया है, ये उसका डबल आया है। क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं two times V by two L, क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं? तो क्या मैं इसको टू टाइम्स फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी लिख सकता हूं? मतलब यार ये सेकंड हार्मोनिक है, ठीक है। इस चीज को देखते ही, इस चीज को देखते ही मैंने बोला कि यार ये तो सेकंड हार्मोनिक भी है, फर्स्ट ओवरटोन आपका सेकंड हार्मोनिक भी है, ठीक है। तो यार यहाँ पे सारी हार्मोनिक्स एग्जिस्ट कर रही है। फर्स्ट हार्मोनिक के बाद एफ नॉट के बाद जो फ्रीक्वेंसी आई वो टू एफ नॉट थी, तो फर्स्ट हार्मोनिक के बाद सेकंड हार्मोनिक भी एग्जिस्ट कर रही है, कर रही है, ठीक है ना। अब चलो stationary wave formation in an open organ pipe, in an open organ pipe, इसको ध्यान से देखिए। Stationary wave formation in an open organ pipe, हमने ये दोनों कर लिए हैं, हमने ये दोनों अभी करे हैं। हमने निकाला F naught V by two L, ये आ गया two F naught V by L, two times, uh, V by two L, ये three times V by two L आ जाएगा। क्योंकि यार यहाँ पे आप क्या करोगे, यहाँ पे अगेन यहाँ पे आपने दो नोड्स ऐड कर दी थी। अब, अब यार अब नेक्स्ट पॉसिबल के लिए आप ये तीन नोड्स ऐड करोगे, तीन नोड्स ऐड करोगे, नोड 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 और ये एंटी नोड एंटी नोड। तो आप नोटिस करोगे एक चीज, यहाँ पे क्या नोटिस करोगे, ध्यान से देखो, सारी चीज कराएँगे नहीं तुम्हें। देखो ये क्या है, lambda, lambda by four, lambda by four, ठीक है, करने की जरूरत नहीं, तुम्हें खुद आ जाएगा यार, क्या है ये, है ना, ये आ जाएगा तुम्हारा lambda plus lambda by two, तो ये क्या आ जाएगा, इज इक्वल्स टू एल, तो लेंथ क्या आ गई, थ्री लैम्डा बाई टू, तो लैम्डा क्या आ गया, टू एल बाई थ्री, है ना, लैम्डा क्या आ गया, टू एल बाई थ्री, तो उससे थ्री एफ नॉट आ जाता है, ठीक है, इसको खुद से कर लेना, है ना। We have done enough practice, you can do it yourself. अब कुछ क्वेश्चंस करते हैं। तो पहला सवाल आपकी स्क्रीन पे आ चुका है, बहुत ही सिंपल सवाल है। इस क्वेश्चन को मैं और भी तरीकों से करके बताऊँगा, ओरली भी करके बताऊँगा, ये बहुत ही ओरल सवाल भी है, ठीक है, इसको ध्यान से देखिए। यहाँ पे वेलोसिटी v है साउंड की, यहाँ पे भी वेलोसिटी v है साउंड की, ठीक है ना, क्योंकि एयर है, यहाँ पे भी एयर है, ठीक है ना, क्योंकि कुछ गिवन नहीं है, नहीं तो गिवन होता है, कई कई बार एयर और नाइट्रोजन दे देंगे, कभी एयर और हाइड्रोजन दे देंगे। The fundamental frequency of a closed pipe, of a closed pipe is equal to the first overtone frequency of an open organ pipe, है ना। If the length of the open pipe is 60 centimetres, find the length, find the length of the closed organ pipe, ठीक है। अब वो क्या बोलना चाह रहा है पहले उसको समझो। वो ये बोलना चाह रहा है इसकी फ्रीक्वेंसी और इसकी फ्रीक्वेंसी मैच कर गई है, ये दोनों वेव्स जो बनी है वो सेम फ्रीक्वेंसी की है, बस इसमें ये है कि यार इसमें फंडामेंटल बनी है, इसमें आपकी फंडामेंटल बनी है, इसमें आपकी फंडामेंटल बनी है फ्रीक्वेंसी, इसमें आपकी फर्स्ट ओवरटोन बनी है, ठीक है। फर्स्ट ओवरटोन मतलब नेक्स्ट वाली बनी है, पहली वाली ही बनी है, नेक्स्ट वाली बनी है। तो यार पहले तो इसकी वेव बना दो बच्चों, पहले तो इसकी वेव बना दो। तो यार ये तो बिल्कुल बेसिक वाली वेव बना दी, एक नोड और एक एंटी नोड, सबसे छोटा पीस बना दिया आपने, एक नोड और एक एंटी नोड, ये इसकी फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी होती है क्लोज organ pipe की। ये नोड है और ये एंटी नोड है, आपने सबसे छोटी वाली वेव बना दी, सबसे छोटी वाली फ्रीक्वेंसी बना दी, ये फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी है, ठीक है, क्लोज की। और यार यहाँ पे तुम्हें कौन सी बनानी है, फर्स्ट ओवरटोन बनानी है, है ना, यहाँ पे तुम्हें फर्स्ट ओवरटोन बनानी है। तो तुम्हें एक बार, अ, जस्ट फॉर योर रेफरेंस देख लो, एक ओपन में एवरीवन, मैं तुम्हें बेसिक से पढ़ा रहा हूं बिल्कुल, ठीक है। सबसे छोटी फ्रीक्वेंसी क्या थी, एंटी नोड, एंटी नोड, तो बीच में एक नोड होगी, है ना, ये इसकी फंडामेंटल थी, बट ये नहीं बोलिए, इसकी नेक्स्ट वाली बोलिए, इसकी नेक्स्ट वाली बोलिए बच्चों, इसकी नेक्स्ट वाली बोलिए, ठीक है जी। तो यार अब तुम दो नोड्स ले लो, एक नोड नहीं दो नोड्स ले लो इसमें, ठीक है। तो यार ये वाली फ्रीक्वेंसी की बात हो रही है नमो सर, ये वाली फ्रीक्वेंसी की बात हो रही है, तो यार ये इसका सेकंड ओवरटोन, ये इसका फर्स्ट ओवरटोन है, है ना। तो यार यहाँ पे जो वेव बनानी होगी वो ये वाली बनानी होगी, यहाँ पे जो वेव बनानी होगी वो ये वाली बनानी होगी। चलो बनाते हैं, ये एंटी नोड है और दो नोड्स बनानी है इसमें, दो नोड्स बनानी है, ठीक है, दो नोड्स बनानी है। तो चलो यार एक नोड यहाँ पे बना दो, एक नोड यहाँ पे बना दो, ठीक है जी, दिख रहा है, ठीक है, ऐसे ये बना दिया आपने। इज दिस क्लियर? यहां पे ये बना दिया, यहां पे ये बना दिया, ठीक है, यहां पे ये बना दिया, यहां पे ये बना दिया। साउंड की वेलोसिटी दोनों में वी और वी है, साउंड की वेलोसिटी दोनों में वी और वी है, इसकी फ्रीक्वेंसी और इसकी फ्रीक्वेंसी सेम है, यहां पे जो फ्रीक्वेंसी और वहां पे जो फ्रीक्वेंसी सेम है, मतलब यार ये, ये भी इसमें बच गई है, है ना, इस, अ, साउंड करा आपने ट्यूनिंग फोर्क के साथ, इसमें भी एफ से साउंड कर दिया, इसमें भी एफ से साउंड कर दिया, दोनों में रेजोनेट कर गई। यहाँ पे भी एयर, अ, की जो फ्रीक्वेंसी बनी है स्टैंडिंग वेव की एफ है, इसकी भी एफ है, ठीक है ना फ्रीक्वेंसी।
अब आपको बोला गया ये दोनों सेम है फ्रीक्वेंसी, ऑब्वियसली बात है एफ एफ है ना, दोनों रेजोनेट कर गई, ये फंडामेंटल में, ये फर्स्ट ओवरटोन में। अब जो फॉर्मूला यहां से बनता है वो यहां पे लिख दो, वहां से जो बनता है वहां पे बन-, बना दो और इक्वेट कर दो। यहां पे जो फ्रीक्वेंसी बनती है कायदे से, यहां पे जो फ्रीक्वेंसी बनती है वो क्या होगी, we by lambda के बराबर होगी। यहां पे जो फ्रीक्वेंसी होगी वो we by lambda यहां का होगा, ठीक है, क्लियर है। अब आपको पता है फ्रीक्वेंसी दोनों की वेवलेंथ सेम है। वेवलेंथ सेम क्यों है? क्योंकि फ्रीक्वेंसी सेम है और स्पीड ऑफ साउंड भी सेम है, तो दोनों की वेवलेंथ सेम होनी चाहिए। तो एक मेथड तो बहुत ही सिंपल है, एक मेथड वन तो सिंपल है, मेथड वन तो बिल्कुल बेसिक है, है ना, क्योंकि वेवलेंथ सेम है। एवरीवन प्लीज अंडरस्टैंड, क्योंकि वेवलेंथ सेम है, ठीक है, वेवलेंथ सेम है, तो एक ये हो गया, फिर एक ये हो गया, फिर एक ये हो गया। ध्यान से देखो, ये चार गुना है ना उससे, ये चार गुना है, ये तुमने आधा ऐसे बेसिकली ये पीस यहां पे फिट कर दिया, ये पीस यहां पे फिट कर दिया। अगर ये सिक्सटी है तो इसका वन फोर्थ होना चाहिए ना, क्योंकि ये बेसिकली उसी के चार हिस्से हैं, फिफ्टीन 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 फिफ्टीन, उससे सिक्सटीन सिक्सटी बन रहा है। तो यार ये तो डायरेक्ट, डायरेक्ट ऐसे कर सकते हो, एक तरीका तो ये है डायरेक्ट करने का, बट यार ये तुम्हें कहीं मिलेगा नहीं, पहले तुम्हें सोचना पड़ेगा। हाँ वेलोसिटी सेम है, वी वी दोनों जगह सेम है, v is equal to F lambda होता है, तो लैम्डा, ए, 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 फ्रीक्वेंसी दोनों की फ्रीक्वेंसी सेम दे रखी है, तो लैम्डा भी जो आपको एक वेवलेंथ यहाँ पे फिट करनी है वो वही सेम वेवलेंथ यहाँ पे भी फिट करनी होगी। बट अब यार यहाँ पे एक है ना, समझ गए, तो चार गुना है, तो एक तरीका तो ये हो गया, एक तरीका तो ये हो गया, समझ गए। ये तो मेथड वन है। मेथड वन में आपने बोला यार ये, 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 ये देखते हुए है ना, तो आपने क्लियरली बोल दिया L one four times L one is equals to L two, है ना, ये मेथड वन ये है, ठीक है। बट अब आप यहां पे करो उसको, यहां पे आप अलग-अलग करो, कोई नहीं, बड़ा मजा आएगा, बड़ा मजा आएगा। यहां पे फॉर्मूला अगर आपको याद था वी बाय फोर एल होता है, वी बाय फोर एल होता है, बट आपने वो रटा नहीं, आपने वो रटा नहीं, आपने बोला ये लैम्डा बाय फोर है, ठीक है, तो आपने बोला ये लैम्डा बाय फोर है, तो यार आपका यार यहाँ पे लैम्डा क्या आ गया, फोर टाइम्स एल वन आ गया, फोर टाइम्स एल वन आ गया, है ना। तो यार यहाँ पे आपने लिखा V upon four times L one, ठीक है, यहाँ पे ये फ्रीक्वेंसी आ गई, ठीक है, इससे साउंड है ना, यहाँ पे क्या आया, वी बाय एल आ जाएगा, यहाँ पे वी बाय एल टू आ जाएगा, यहाँ पे वी बाय एल टू क्यों आया, क्योंकि ये देखो lambda by four, lambda by two, lambda by four, तो यार ये आपका लैम्डा के बराबर है, तो एल टू आपका लैम्डा के बराबर है, तो यार आपको पता है एल टू आपका लैम्डा के बराबर है, तो आपने यार ये वी बाय एल टू लिख दिया। अब आपको पता है बोथ आर सेम, ये वन है ये टू है, फ्रॉम वन एंड टू फ्रीक्वेंसी दोनों की बराबर होनी चाहिए, तो V by four L one is equals to V by L two, velocity velocity cancel, ठीक है, L one is equals to L two by four, तो L one is 15 centimetre, 60 divided by 4 is 15। आगे बढ़ते हैं, दोनों मेथड बता दिए, बिल्कुल सिंपल था, बिल्कुल सिंपल था, ठीक है ना। ये इस पे रेजोनेट कर रही है फंडामेंटल पे, ये आपकी फर्स्ट ओवरटोन पे, अ, कर दी है। अब पता है गंदा क्या होता है, गंदा क्या होता है, बच्चा रट के आता है। Please understand, I will tell you the worst case. अब तुम्हें कैसे दुनिया कैसे सिखाती है, प्लीज अंडरस्टैंड दिस। और इंस्टेड मुझे भी ऐसे ही सिखाया गया था और मुझे बहुत प्रॉब्लम हुई थी यार ये सब लर्न करने में, क्योंकि मुझसे रटा नहीं जाता था। और अगर किसी को रटना नहीं आता तो उनको बहुत अच्छा लगेगा ये। अब यार अब आप बोलोगे वो उसका फॉर्मूला ये था V by four L, okay okay, वो लगा दोगे वहां पे आप, है ना, ठीक है। फिर आप बोलोगे वो फर्स्ट ओवरटोन का क्या फॉर्मूला था, क्या था, क्या था, क्या था, उसका भी अलग से एक फॉर्मूला रटवाते हैं, मैंने तुम्हें अभी तक नहीं रटवाया। फर्स्ट ओवरटोन हो उसका क्या होता है, two times V by twelve, okay V by L होता है। फिर आप उन दोनों को इक्वेट करके फिर आप वो करते हैं, कोई मतलब ही नहीं, आपने ड्रॉ करके पूरा बिल्कुल सिंथेटिक, मतलब सिंथेटिक सोल्यूशन नहीं देना है, अच्छा सा बनाना है, ऑर्गेनिक सोल्यूशन। अब जल्दी से देखो इसको, ये थोड़ा लेंदी सवाल है बट सिंपल सवाल है, लेंदी सवाल है बट सिंपल सवाल है, ठीक है। An open organ pipe resonates in its fundamental mode, है ना। एन ओपन organ pipe ये इसका फंडामेंटल मोड है, बिल्कुल सबसे छोटी फ्रीक्वेंसी, बिल्कुल सही बात है। एंटी नोड, एंटी नोड और बीच में एक नोड डाल दी, बिल्कुल फंडामेंटल मोड है। हाँ, fundamental frequency in air is replaced by hydrogen. अब देखो यार यहाँ पे एयर है, यहाँ पे हाइड्रोजन है, प्लीज अंडरस्टैंड दिस। यहाँ पे एयर है, यहाँ पे हाइड्रोजन है, ये एयर वाला है सिस्टम, ये हाइड्रोजन वाला सिस्टम है, ठीक है, स्पेस है ना, हाँ हाइड्रोजन वाला सिस्टम है। यहाँ पे एयर है, यहाँ पे हाइड्रोजन है। और अब यार यहाँ पे तुम्हें ये बोला गया है दोनों में यही मोड है, दोनों में फंडामेंटल मोड ही है, ठीक है, सेम लेंथ सब कुछ सेम है, ठीक है ना, फंडामेंटल मोड ही है, एंटी नोड एंटी नोड, ठीक है। अब तुम्हें यह बोला गया है कि if air is replaced by hydrogen, if air is replaced by hydrogen, तो अब इ-, इन दोनों की डेंसिटी भी गिवन है, समहाउ इनकी डेंसिटी भी गिवन है कि रो ऑफ एयर, ये तो तुम्हें पता है 1.3 या 1.2 के आसपास है ना, ठीक है। रो ऑफ एच टू क्या है, 0.089, ठीक है, इसको भी ऐसे लिख दो, ठीक है। तो यार ये चीज गिवन है, ये चीज गिवन है। अब तुम्हें एक चीज याद है, velocity, velocity is E by rho या बी बाय रो, और बल्क मॉडुलस लाप्लास में क्या आता था, गामा आर टी बाय एम या गामा पी बाय रो, तुम लोगों को याद है? और गामा आर टी बाय एम, ये, ये थोड़ा सा रिवीजन करा रहा हूं, साउंड में पढ़ाया था मैंने, ये साउंड में पढ़ाया था, ठीक है, ये जो साउंड का पहला लेक्चर था उसमें पढ़ा था अपन ने ये, ठीक है। तो ये भी एक प्री रिक्वेस्ट है, ये आपको पता होना चाहिए, इसमें स्पेशली ये वाला पार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और अब मैंने तुम्हें ये बता दिया कि यार दोनों में सेम प्रेशर है, इसमें भी विजुअलाइज करना बहुत जरूरी है। तो यार यहाँ पे बना देना, ये गिवन नहीं होगा, ये दोनों बना देना यहाँ पे, है ना। यहाँ पे एयर है, यहाँ पे हाइड्रोजन है, और यहाँ पे फंडामेंटल मोड, यहाँ पे फंडामेंटल मोड, यहाँ पे फंडामेंटल मोड की फ्रीक्वेंसी है 500, यहाँ पे क्या होगी, यहाँ पे कुछ और होगी, ये निकालनी है, ठीक है, यहाँ पे कुछ और होगी, ये निकालनी है, ठीक है। अब यार यहाँ पे क्या अलग है, यहाँ पे लेंथ सेम है, वेवलेंथ भी सेम होगी, तो क्या चीज डिफर कर रही है, ठीक है। V is equal to F lambda में, तो यार यहाँ पे we air होगा, क्योंकि एयर का देखो P by rho, gamma P, gamma P दोनों के लिए सेम है, क्योंकि air is nearly diatomic, nearly diatomic, ठीक है। और यार ये भी तुम्हारा डायटोमिक है, ठीक है। तो मैं तुम्हें बता सकता हूं कि gamma of H two gamma of air के बराबर, क्योंकि तुम्हें पता है यार 99% तो तुम्हारा ऑक्सीजन जो, अ, है, अ, नाइट्रोजन और ऑक्सीजन ही तुम्हारा मतलब मेन होता है, बाकी 1% ही ब-, बाकी गैसेस होती हैं। तो ये जब 99% उसमें डा-, डायटोमिक है तो ये लगभग सेम है, ठीक है, इसको लगभग सेम मानोगे हाइड्रोजन, और नहीं तो तुम्हें इसकी नॉलेज पता होनी चाहिए थी, है ना, ठीक है। अब इंपॉर्टेंट ये है, यहाँ पे वी एयर है, यहाँ पे वी एच टू है। Velocity of sound is different in air and it is different, it is different in air and different in hydrogen, क्योंकि दोनों की डेंसिटी अलग-अलग है, दोनों की डेंसिटी अलग-अलग है। आई होप आपको ये बात समझ में आ रही है, आई होप आपको ये बात समझ में आ रही है। अब आप यहां पे क्या फॉर्मूला लगाते थे, याद करो, आप यहां पे फॉर्मूला क्या लगाते थे फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी का, यहां पे फॉर्मूला क्या लगाते थे, है ना, इसके लिए फॉर्मूला क्या होता था, फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला क्या होता था, फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी इन एयर का क्या फॉर्मूला होता था, जल्दी से बताओ। फंडामेंटल, इंस्टेड इसको एफ एयर ही लिख देता हूं, ठीक है, frequency, fundamental frequency in air, F not air नहीं, सिंपल एफ एयर लिख देते हैं। ये क्या होगा, वी बाय लैम्डा, है ना, ठीक है, लैम्डा तो बराबर है दोनों में, ठीक है, लैम्डा तो बराबर है, लैम्डा तो दोनों में टू एल है, क्योंकि तुम्हें दिख रहा है कि यार ये लैम्डा बाय फोर है, ये लैम्डा बाय फोर है, तो lambda by two is equals to, lambda by two is equals to L, तो lambda is equals to two L, ठीक है। तो यार ये हो जाएगा तुम्हारा we air by two L, ध्यान से देखो, ये हो जाएगा तुम्हारा we air by two L, ठीक है। और यार यहां पे भी यही, यही चीज लिखो, फ्रीक्वेंसी इन हाइड्रोजन जो तुम्हें निकालनी है, तुम्हें पता है ये पांच छह बाद में डालेंगे, ठीक है ना, बाद में डालेंगे। इसमें तुम लिखोगे यार ये हो जाएगा तुम्हारा V velocity in hydrogen, sound की velocity in hydrogen upon two L, ठीक है। सिमिलरली, सिमिलरली आई होप आपको ये बात समझ में आई, आई होप आपको ये बात समझ में आ गई है, ठीक है, आई होप आपको ये बात समझ में आ गई है। क्या ये बात समझ में आ गई है सबको? ठीक है, इसको हटाओ, इसको हटाओ, ठीक है, समझ रहे हो, समझ गए। अब इंपॉर्टेंट ये है कि यहां से अब एक फो-, ये निकालो, एफ एयर, बिल्कुल बेसिक से करा रहा हूं, V air by two L, F hydrogen is equals to V of H two by two L, ठीक है। अब वेलोसिटी ऑफ एयर का क्या फॉर्मूला होगा, अब नेक्स्ट पेज पे आते हैं, प्लीज अंडरस्टैंड दिस। अब नेक्स्ट पेज पे आते हैं, तो इसको ही ऐसे ले लो, इसको ऐसे ले लो। तो मैं क्या करने वाला हूं, मैं तुम्हें एक साफ साफ बताता हूं, मैं करने वाला हूं टू डिवाइडेड बाय वन, ठीक है, I am going to do two divided by one, ठीक है। मैं टू डिवाइडेड बाय वन क्यों कर रहा हूं, क्योंकि मुझे, मुझे देखो टू डिवाइडेड बाय वन से मुझे क्या मिलेगा, F H two upon F air, ठीक है, this upon this is equals to velocity of, uh, है ना, V H two upon V air. अब इसका फॉर्मूला क्या होगा, गामा वेलोसिटी का क्या था, gamma P by rho, gamma P by rho, और इसका भी क्या फॉर्मूला होगा, gamma P by rho. Same temperature pressure दे रखा है, सेम टेम्परेचर प्रेशर दे रखा है, सेम टेम्परेचर प्रेशर दे रखा है, बट अंडरस्टैंड यार ये एयर है, ये एच टू है, तो यार ये basically gamma of H two, rho of H two, same pressure दे रखा है, है ना, ये एयर, ये एयर, सही है जी। अब तो कुछ नहीं है, आपको पता है ये कट जाएगा, ये कट जाएगा, ये कट जाएगा, ये कट जाएगा, क्योंकि ये लगभग सेम है। और यार ये प्रेशर भी आपको सेम दे रखा है, same temperature pressure, gamma R T by M से भी कर सकते थे, बट क्यों डेंसिटी गिवन थी तो आपको पता है यार, आपको पता है यार P M is equals to rho R T, याद है आपको? तो आपको पता है ये जो पी बाय रो होता है ये आर टी बाय एम होता है, you know this, you know this, इसीलिए आपको यार गामा पी बाय रो या पी बाय रो को आप आर टी बाय एम भी लिख सकते हो, ठीक है ना। ओके, अब, अब क्या है, अब जल्दी से देखो, यहां से आप बोलोगे एच टू, ये एफ एयर क्या है 500, ये गिवन था तुम्हें 500, ये थोड़ा सा लेंदी हो सकता है कैलकुलेशन में, बट अब ये क्या होगा, rho of air by rho of H two, तो rho of air by rho of H two, इसको ध्यान से देखो, ये हो जाएगा 1200 अपॉन 89। दिख रहा है आपको, ये, ये वैल्यूज आप वहां पे डाल दोगे, है ना, 1200 अपॉन 89, ठीक है ना, मतलब मैंने थाउजेंड थाउजेंड से डिवाइड भी कर दिया, ठीक है। अगर नहीं लिखना चाहते तो ऐसे लिख दो यार पॉइंट जीरो, ठीक है ना, मतलब नो, नो प्रॉब्लम, तुम्हारी मर्जी है ना, तुम्हारी मर्जी, ऐसे लिख दो। तो तुम्हें दिख रहा है यार ये फ्रैक्शन 1 से बड़ा है, ठीक है, तो तुम्हें पता है 1 से क्लियरली बहुत ज्यादा बड़ा है, तो अब तुम थोड़ा सा कैलकुलेशन, रफ कैलकुलेशन करके देख सकते हो कि कितना आएगा, ठीक है, तो तुम देख सकते हो, है ना, ठीक है, 3 आ रहा है, 4 आ रहा है, जो भी तुम देख सकते हो, ठीक है, क्योंकि इसका आंसर फिर 1840 आ जाता है, ये 1840 आ जाता है, ठीक है ना, 1840, तो ये 4 गुना मतलब 3 से 4 के बीच में कुछ आता है, तीन से, 3 से 4 के बीच में कुछ आता है, ठीक है, इसको देख लेते हैं, तो ये आ जाएगा 1200 अपॉन 89 निकाल लेना, ठीक है, ये आ जाएगा आपका 1840। फाइंड वेज, टेलीग्राम पे मुझे बताना अगर if you can find a good way of calculating this faster, मतलब not, not a slow method. अब अगर इन ऑप्शंस के साथ if you have a better way बताना जरूर, ठीक है ना, 1840, मैं दिमाग नहीं लगा रहा, तुम लोग लगाना, ठीक है। Now let's have a look at this question. Two successive resonance frequencies in an open organ pipe. अब हमेशा जब भी ऐसा सवाल आता है ना, तो ये रेजोनेंट फ्रीक्वेंसीज, अब याद है मैंने आपको एक चीज बताई थी, अब अगर आपको एक रोप में बोला जाए तो मैंने आपको बोला था ना यार यहाँ पे सारी फ्रीक्वेंसीज एग्जिस्ट करती हैं, एफ नॉट, फिर उसके बाद नेक्स्ट होती है टू एफ नॉट, है ना, फिर उसके बाद होती है थ्री एफ नॉट, सिंपल बताया था ना, है ना, समझे आप मेरी बात, आपको बताया था ना यार ये इस पे सारी फ्रीक्वेंसीज एग्जिस्ट करती हैं, ठीक है, दो लूप, ये यहाँ पे तीन लूप, है ना, समझे मेरी बात। तो इसमें सारी फ्रीक्वेंसीज एग्जिस्ट करती हैं, है ना, सिमेट्रिक था। और ओपन organ pipe में भी ऐसे सारी फ्रीक्वेंसीज एग्जिस्ट करती हैं, तो दो कंसेक्यूटिव का डिफरेंस हमेशा एफ नॉट होगा, दो कंसेक्यूटिव का डिफरेंस हमेशा एफ नॉट होगा। और बट अगेन अगर ये क्लोज्ड होता तो आपको पता है क्लोज्ड में फ्रीक्वेंसीज ऐसे एग्जिस्ट करती हैं, ठीक है, क्लोज्ड में फ्रीक्वेंसीज ऐसे एग्जिस्ट करती हैं। तो यार एडवांस में ऐसे भी सवाल आ चुके हैं, तो आपको प्लीज केयरफुल रहना पड़ेगा। अगर क्लोज्ड होता तो कंसेक्यूटिव दे रखा होता तो उसका difference two times F naught होता, टू टाइम्स एफ नॉट होता, ठीक है ना, हमेशा difference will always be two times F naught in this case, in that case, है ना। अब यार आपको क्लियरली पता है कि आपको टू कंसेक्यूटिव रेजोनेंस फ्रीक्वेंसीज दे रखी है ओपन organ pipe की, ठीक है, ओपन organ pipe की ये दे रखी है। और अब आपको ओपन organ pipe में क्लियरली पता है one by two L into V, ठीक है, तो यार ये पहली फ्रीक्वेंसी होगी, है ना, समझे मेरी बात। वैसे ही मैं थोड़ी सी बना देता हूं यहाँ पे कि तुम थोड़ा कंफर्टेबल हो जाओ। अब दो नोट्स वाली बना देता हूं, ठीक है। अब आप देख भी पा रहे हो कि नमो सर कैसे बना रहे हैं, बिल्कुल मैं क्वेश्चन मतलब मैं फॉर्मूला रटाऊंगा नहीं तुम्हें, मैं बिल्कुल बना के दिखाऊंगा, है ना, ठीक है। ऐसी होती है and so on and so forth, and so on and so forth, है ना, ठीक है। चकाक चकाक चकाक, ठीक है, जल्दी से देखो इसको, क्योंकि हमें पता ही ये एंटी नोड एंटी नोड है, तो इसलिए ये सारी फ्रीक्वेंसीज होती हैं। अब आपको ये पता है कि यार ये एफ नॉट होती है, ये टू एफ नॉट होती है, ये थ्री एफ नॉट होती है, and so on and so forth. तो अल्टीमेटली आपको बस ये दे रखा है, ये बताया नहीं कौन सी फ्रीक्वेंसी है, बस ये दे रखा है टू सक्सेसिव रेजोनेंस फ्रीक्वेंसीज, ठीक है, आर दिस एंड दिस। तो इसको ऐसे लिखो, ये एन टाइम्स एफ नॉट है, F naught to F naught है ना, तो ये एन टाइम्स एफ नॉट है, ये दूसरी वाली है N plus one times F naught, ठीक है। अब आप मैथमेटिकली खुद भी निकाल सकते हो ये कौन सी वाली फ्रीक्वेंसी होगी, ये भी आप निकाल सकते हो, ये कौन सी वाली हार्मोनिक होगी ये भी निकाल सकते हो, क्योंकि ये दो इक्वेशन है, दो वेरिएबल है, यहां से आपका आ जाएगा कौन सी फ्रीक्वेंसीज थी, एन, एन भी आ जाएगा, एफ नॉट भी आ जाएगा, एन भी आ, आ जाएगा, एफ नॉट भी आ जाएगा, बट टाइम वेस्ट मत करो, सब्ट्रैक्ट मारो, सब्ट्रैक्ट मारते ही आपका एफ नॉट आ जाएगा, दिस माइनस दिस, तो ये क्या आ जाएगा six forty eight, six forty eight आ गया। सब्ट्रैक्ट करते ही, सब्ट्रैक्ट करते ही आपका ये आ जाएगा सिक्स फोर्टी एट। इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करके टू माइनस वन कर दो तो ये आ जाएगा six forty eight hertz, six forty eight hertz, ठीक है, ठीक है, सिक्स फोर्टी एट हर्ट्स आ गया, आ गया जी। अब और by the way, by the way ये बहुत इंपॉर्टेंट है समझना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि अगर, अगर आपकी फ्रीक्वेंसीज ऑड होती है ना, तो आप ये नहीं लिखते क्वेश्चन, ये मत सोचना वहां पे आप एन एफ नॉट और N plus two F naught अपने आप को थप्पड़ मार लेना उसमें, ठीक है। उसमें फ्रीक्वेंसीज कैसे एग्जिस्ट करती हैं, उसमें फ्रीक्वेंसीज ऐसे एग्जिस्ट करती हैं, ठीक है ना, एफ नॉट फिर थ्री एफ नॉट, है ना, अगर क्लोज organ pipe होता और टू है ना, तो उसमें जो आपकी एनथ फ्रीक्वेंसी होती वो क्या होती, two N minus one F naught, ठीक है, यही होती एनथ फ्रीक्वेंसी, क्योंकि आप इसमें एन को वन डालो तो वन एफ नॉट आएगा, है ना, फिर टू डालो तो ये थ्री आएगा, फिर इसमें ना ऐसे two n minus one is the nth term, ठीक है। इसका नेक्स्ट वाला क्या होगा, दो दो का डिफरेंस है तो ये हो जाएगा two n plus one F naught, है ना। तो ये आ, वो दो फ्रीक्वेंसीज होंगी, इन दोनों का सब्ट्रैक्शन देखोगे तो टू एफ नॉट ही आएगा। वहां पे बहुत सारे बच्चे ये, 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 ये गंदी हरकत मत कर देना, एन एफ नॉट सर ने बताया था टू का डिफरेंस होता है, ये मत कर देना, आंसर सही आ जाएगा, but this, this means that you are a noob, बेवकूफ रट्टू तोता, ठीक है, कलर भी तोते का था उसमें, ठीक है, क्लियर है। अब यार यहां पे तुम्हें वेलोसिटी भी दे रखी है, जो वेलोसिटी भी है, वेलोसिटी है तुम्हारी ये इतना, और तुम्हें क्या निकालना है, लेंथ। अरे यार v is equals to F lambda होता है, v is equals to F lambda होता है, और बट यार यहां पे हम किसकी बात कर रहे हैं, एफ नॉट की बात कर रहे हैं, एफ नॉट की बात कर रहे हैं, हम इसकी बात कर रहे हैं। अब ये एफ नॉट है ना, ये ये वाला केस है, ये ये वाला केस होता है एफ नॉट, है ना। मैंने तो पूरा ड्रॉ करके दिखा दिया, वैसे इतना ड्रॉ करने की जरूरत नहीं थी, बट मैं फॉर्मूले के बिना करना चाहता था, मैं बस फॉर्मूले के बिना करना चाहता था। एफ नॉट का फॉर्मूला क्या होता है, अब अगर आपको रटा हुआ है तो आप वी बाई ट्वेल्व लिख दो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, one by twelve into V under root T by mu, वैसा ही ना, बिल्कुल सिमिलर। ओपन organ pipe या स्ट्रिंग वाला हमेशा सिमिलर होता है, ठीक है। तो वी बाई ट्वेल्व कैसे आया ये वी बाई ट्वेल्व, क्योंकि यार ये होगा वी बाय लैम्डा, और यार यहाँ पे लैम्डा तुम्हारा ट्वेल्व के बराबर आ जाता है, क्योंकि यार ये जो लेंथ है, ये जो लेंथ है ये तुम्हारा lambda by two, lambda by four, lambda by four, lambda कितना हो गया, एल क्या हो गया, लैम्डा बाई टू, तो लैम्डा टू एल के बराबर हो गया, है ना, तो लैम्डा तुम्हारा टू एल के बराबर होता है, तो वी बाई टू एल, ठीक है ना। तो बस कुछ नहीं, अब तो कुछ कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। अब ये फॉर्मूला तुम्हें पता है, अब ये फॉर्मूला तुम्हें पता है, अब you know this is an open organ pipe, F naught is V by two L is equals to six forty eight. अब ये इसका डबल एग्जैक्टली, अगर तुम नोटिस करोगे ना, three twenty four by two L is equals to six forty eight, इसका डबल दिख रहा है, ये बड़ा प्यारा सवाल है, ये डबल है इसका। तो एल तुम्हारा एस आई यूनिट में वन बाय फोर आ गया, एल तुम्हारा वन बाय फोर आ गया, बी पॉइंट टू फाइव मीटर्स। आगे बढ़ते हैं, ये एक ऐसा क्वेश्चन है जो एडवांस में बहुत बार आया है, ठीक है, it has come in the advance multiple times, JEE mains और एडवांस में बहुत बार आया है, बट इजी, बट ये इजी है इसका लेवल, ये आया बहुत बार है, मतलब मल्टीपल टाइम्स। ये JEE के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं लिख देता हूँ यहाँ पे, JEE के लिए ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। JEE के लिए अलग-अलग फॉर्मेट्स में कई बार आया है, तो इस, इसको आप निग्लेक्ट मत करना, ठीक है। इसमें क्या गिवन है, closed organ pipe of length hundred centimetre is cut into two unequal pieces. अब तुम्हें नहीं पता एक एल वन एक एल टू है, है ना। The fundamental frequency of the closed path is found to be the same as the frequency of the first overtone of the open part, ठीक है। First overtone of the open path, find the length of the two pieces, find the length of the two pieces, ठीक है। तो वो ये बोल रहा है कि fundamental of the closed path है ना, ठीक है, fundamental of the closed path, ठीक है। तो अगर तुमने यार यहाँ पे ये बना दिया, लेट्स से तुमने ये बना दिया, तो ऑब्वियसली बात है तुम्हें इसको क्लोज भी करना पड़ेगा, और यहाँ पे तुम्हें ये, ये फंडामेंटल बन गया इसमें, और ओपन में तुम्हें क्या बनाना है, ओपन में तुम्हें फर्स्ट ओवरटोन बनाना है, ओपन में तुम्हें फर्स्ट ओवरटोन बनाना है, ठीक है, ये वाला बनाना है, ठीक है। ध्यान से देखो, ये एक पीस है, है ना, एक क्वार्टर है, ये भी वैसा ही पीस है, ये भी वैसा ही पीस है, ये भी वैसा ही पीस है। विजुअली कर लो ना, एक नहीं नहीं इसमें, इसमें सॉरी ये चार पीस होंगे ना, देखो हाँ समझे मेरे नोड एंटी नोड, ये, ये टू स्केल नहीं है, तो वन टू थ्री फोर और इसका एक, तो वन इज टू फोर का रेशियो होगा इसमें ना, वन इज टू फोर का रेशियो होगा, तो इसका आंसर आ जाएगा सी। बट इसको बिल्कुल बेसिक से करते हैं, अच्छे से समझाता हूँ मैं इसको, अच्छे से समझाता हूँ, ठीक है। तो बेसिकली तुमने क्या किया, तुमने इसको ऐसे अनइक्वल पीसेस में तोड़ लिया, एल वन और एल टू बोल देना, और L one plus L two is equals to hundred, ठीक है। तो इसको तुमने ऐसे तोड़ लिया, लेट्स, लेट्स तोड़ो फायदे से ना, ठीक है। इसको तुम बोल दो एल वन, इसको तुम बोल दो L two, L one plus L two है ना, ठीक है, L one plus L two, अरे यार find the length of two pieces लिखा है क्या, ओके हाँ ठीक है, एल वन और एल टू लिख दो। तो अब तुम्हें पता है कि L one plus L two is equals to hundred हो जाएगा सेंटीमीटर, ठीक है, ठीक है जी, देख लो इसको, L one plus L two हो जाएगा हंड्रेड सेंटीमीटर। अब इंटरेस्टिंगली, अ, ये सारे हंड्रेड हो रहे हैं, तो तुम रिजेक्ट नहीं कर सकते, कोई भी रिजेक्ट नहीं कर सकते। इसका आंसर वैसे सी होगा, इसको रिजेक्ट नहीं कर सकते बस। अब इसमें क्या गिवन है, इसमें ये गिवन है कि एक पीस, अब तुम्हें नहीं पता लेंथ क्या थी, बट तुमने क्या किया, तुम्हें ये बताया गया कि यार एक पीस जो है वो क्लोज्ड बनता है और जो दूसरा पीस है वो ऑब्वियसली ओपन बनता है, ठीक है, वो ऑब्वियसली ओपन बनता है, ठीक है, वो ओपन बनता है। इज दिस क्लियर एवरीवन? ये, ये एक मतलब इसको काटने से, अगर मैं इसको काटूँगा एक क्लोज्ड, अ, पाइप को, एक क्लोज्ड पाइप को, ऐसे क्लोज्ड organ pipe को काटूँगा तो एक क्लोज्ड organ pipe और एक ओपन organ pipe मिल जाएगा, ठीक है, है ना, समझ गए। यहाँ से ओपन है, यहाँ से क्लोज्ड है, इसको मैंने यहाँ से काटा तो एक क्लोज्ड मिल जाएगा, एक ओपन मिल जाएगा, ठीक है। तो यार ये मिल गया है ना, ये बन गए। अब इसमें क्या बोला गया है कि अब इसमें ये दे रखा है कि the fundamental frequency, fundamental frequency of the closed path. तो यार यहाँ पे तुम्हें फंडामेंटल बनाना है, ठीक है, यहाँ पे तुम्हें फंडामेंटल मोड बनाना है, है ना, ठीक है, यहाँ पे फंडामेंटल बनाना है, सबसे छोटी फ्रीक्वेंसी। तो तुम्हें पता है यार यहाँ पे नोड बनती है, यहाँ पे एंटी नोड बनती है, फंडामेंटल में यहाँ पे नोड बनती है, यहाँ पे एंटी नोड बनती है। ये तो सबसे सिंपल होती है, इसको तुम बना दो, इसको तुमने बना दिया, बना दिया जी। और तुमने बोला कि यार ये एल वन है, ठीक है, तुमने बोला यार ये एल वन है, और तुम्हें यार ये भी पता है कि यार यहाँ पे फ्रीक्वेंसीज बराबर है, तो यार यहाँ पे फ्रीक्वेंसी एफ है तो यार यहाँ पे भी फ्रीक्वेंसी एफ ही है, दोनों में फ्रीक्वेंसी एफ और एफ ही है, ठीक है ना, दोनों की फ्रीक्वेंसी सेम है। इसकी फंडामेंटल इक्वल है, इसकी फर्स्ट ओवरटोन से इक्वल है, है ना, इसकी फर्स्ट ओवरटोन से इक्वल है। अब जैसा कि आपको पता है है ना। इसकी फंडामेंटल क्या होती है, इसकी फंडामेंटल और फिर इसकी नेक्स्ट दोनों बना के दिखा देता हूँ जल्दी से। तो आपको पता है ये एंटी नोड है, ये एंटी नोड है, ये एंटी नोड है, ये एंटी नोड है, ठीक है। दो एंटी नोड के बीच में एक नोड डाली, जब आपने दो नोड्स डाली तो यार ये वाला केस बनाना है आपको, ये वाला केस बनाना है, क्योंकि यार ये इसका फंडामेंटल है, ध्यान से देखो ये इसका फंडामेंटल है, है ना, बट जो हमें बनाना है वो ये वाला बनाना है, ठीक है। ये इसका फर्स्ट ओवरटोन है, ये फंडामेंटल है, फर्स्ट ओवरटोन है, ठीक है। तो आपको ये वाला बनाना है, चलो इसको बनाते हैं, ठीक है। देखो ध्यान से, ठीक है, हाँ थोड़ा सा टू स्केल ड्रॉ करने की कोशिश कर रहा हूँ, है ना, थोड़ा अच्छा ड्रॉ करने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है, ठीक है, बन गया, बन गया। अब ये जो बना है, अब ये जो बना है इसकी लेंथ क्या है, इसकी लेंथ क्या है, वैसे देखा जाए तो ये देखो एक quarter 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 quarter, ये चार गुना दिख रहा है तुम्हें ऑलरेडी। वेवलेंथ तो सेम होगी ना, फ्रीक्वेंसी सेम है, स्पीड की, अ, वेलोसिटी ऑफ साउंड भी दोनों में सेम है, वी और वी, तो you know, you know, ठीक है। अब यार जल्दी से देखो इसकी लेंथ क्या है, इसको मैं लंबे तरीके से कर रहा हूं, ये एल टू है, ठीक है। अब यार यहाँ पे फ्रीक्वेंसी लिखो, यहाँ पे फ्रीक्वेंसी क्या आएगी, यहाँ पे फ्रीक्वेंसी क्या आएगी और यहाँ पे फ्रीक्वेंसी क्या आएगी, दोनों बराबर है, ठीक है। यहाँ पे फ्रीक्वेंसी क्या आएगी, यहाँ पे फ्रीक्वेंसी क्या आएगी, यही गिवन है। ये होगी v by lambda, v by यहाँ का लैम्डा और यहाँ पे भी होगा v by यहाँ का लैम्डा, v by यहाँ का लैम्डा, v by यहाँ का लैम्डा, प्लीज अंडरस्टैंड दिस। तो इस केस में लैम्डा वन बोल देते हैं, इस केस में लैम्डा टू बोल देते हैं, वैसे दोनों सेम है, ऑब्वियसली, ऑब्वियसली सेम है, ठीक है। तो यार यहाँ पे देखो लैम्डा किस चीज के बराबर होगा, क्योंकि एफ सेम है, वी सेम है, तो लैम्डा सेम होना चाहिए, इसीलिए ये, ये वेवलेंथ, ये quarter wavelength, quarter wavelength, quarter, इसमें इत-, इतना फिट हो रहा है, ठीक है ना। तो ये क्या है, we बाय, देखो यार यहाँ पे तुम्हें दिख रहा है एल टू लैम्डा के ही बराबर है, एल टू लैम्डा के बराबर ही है, ठीक है। वैसे इसको लैम्डा वन लैम्डा टू लिखते क्यों है, लैम्डा ही लिखते हैं ना, क्या है नहीं, बट यार तुम्हें वो फंडा पता नहीं है, ठीक है, मतलब ऐसे ही ब-, पढ़ाया जाता है इसको, है ना, लैम्डा वन लैम्डा टू की तुम गलती से भी गलती ना कर लो, लैम्डा वन लैम्डा टू ऐसे ही लिखो इसको, है ना, ये बराबर है, वो बा-, वो तो ट्रिक है, ठीक है। ये वाला केस वन लिया था तो लैम्डा वन लैम्डा टू, यहाँ पे तुम्हें दिख रहा है कि यार ये lambda two lambda sorry lambda by lambda two by lambda by four lambda by two lambda by four, ये एक लैम्डा के बराबर है, ये एक लैम्डा के बराबर है एल टू, ठीक है, लैम्डा टू, तो यार इसको तुमने एल टू ही लिख दिया, ठीक है, वेरी गुड। और यार यहां पे तुम क्या लिखोगे, ये वी बाय फोर एल होगा, फोर एल वन, क्योंकि यार यहां पे तुम्हें क्लियरली पता है यार ये तुम्हारा लैम्डा वन बाय फोर के बराबर है, तो लैम्डा वन तुम्हारा फोर एल होगा, ठीक है, लैम्डा वन तुम्हारा फोर एल होगा और ये एल टू ही हो जाएगा इस केस में। अब बस कुछ नहीं है, अब तुम्हें इनको इक्वेट करना है वन और टू को, ठीक है, इनको इक्वेट करना है from one and two, from one and two, V by L two is equal to V by four L two, ठीक है। तो आपने बोला L one by L two, L one by L two is one by four, है ना। अब आपने बोला इसको इक्वेशन नंबर ए, ठीक है, ये और ये से आपको पता चला कि यही ऑप्शन है, ये और ये से आपको पता चला यही ऑप्शन है। वन इज टू फोर है ना, तो देख लो इससे ये आएगा एट्टी और ट्वेंटी आ जाएगा, एट्टी और twenty, one is to four है ना, one two one, one, one is to four, ये, ये वाला ऑप्शन है जिनका सम हंड्रेड है और one is to four, in solve कर लेना मैथमेटिकली, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, रेजोनेंस ट्यूब। अब देखो resonance tube is an experiment use to calculate the speed of sound in air. कितने सारे एक्सपेरिमेंट है to calculate the speed of sound in air, ठीक है। जो तुम्हारा एक्सपेरिमेंटल बहुत मुश्किल से आया था लाप्लास से, गामा पी बाय रो, एक्सपेरिमेंटली बहुत पहले निकाल लिया गया था, इसीलिए पता चला था कि न्यूटन का उतना सही नहीं आ रहा, फिर लाप्लास ने करेक्ट किया बाद में, ठीक है। तो basically this is also an experiment which is use to calculate the speed of sound in air, to calculate the speed of sound in air. And यार ये तुम्हें समझ में आ जाना चाहिए कि मेरा ये बजा था, याद है मेरा जो बांसुरी है, ये देखो इसकी लेंथ कम कर रहा हूं मैं यहां से ना, यहाँ पे बेसिकली एक एंड है, है ना, ये एक ओपन organ pipe की तरह यहाँ से एयर ब्लो कर सकते हो और ये इसका एक क्लोज्ड एंड है, बट इसकी लेंथ मैं वेरी कर सकता हूं। तो ये एक डिफरेंट टाइप की बांसुरी है, एक डिफरेंट टाइप की बांसुरी है, but it is perfect to demonstrate, ठीक है, क्योंकि अपन को नॉर्मल बांसुरी तो बना, बजानी आती नहीं है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे ये वेव एक लेंथ पे फिट होती है तो रेजोनेट करती है, देखो हाँ एक लेंथ पे, आप देखो एक लेंथ पे ये रेजोनेट कर गई है ना, एक लेंथ पे ये रेजोनेट कर गई, ठीक है। अब मैं, अब देखो मैं बढ़ा रहा हूं, अब फिर से रेजोनेट नहीं कर रही, फिर से डैम्प कर रही है, अब बढ़ा रहा हूं, हाँ अब एक और लेंथ आई, एक और लेंथ आई जहां पे ये रेजोनेट करी, ठीक है। तो वैसे यार ये अलग ही इसमें भी गाने बजाते थे लोग ऐसे ऐसे करके, पता नहीं, I don't know how how they do it, अपन को नहीं करना। I hope आपको ये बात समझ में आ गई। तो आपको ये समझ में आ रहा है? तो जब आप रेजोनेट करते हो तो एक लेंथ पे रेजोनेट करती है, दूसरे लेंथ पे भी रेजोनेट करती है, बट आपने देखा रेजोनेट करी तो आपने एक चीज रियलाइज की कि एक लेंथ आपने मेजर करी एल वन, एक लेंथ की आपने एल टू, तो आपने क्या रियलाइज किया, यहां से आपको ये लेंथ मिल गई। ये लेंथ क्या है, ये लेंथ लैम्डा बाई टू के बराबर है। तो यार यहां से आपको समझ में आता है L two minus L one, ये आपने नोट कर लिया था, ये लैम्डा बाई टू के बराबर है। तो बेसिकली आप लैम्डा निकाल सकते हो L two minus L one से, इंटू टू, है ना, समझे मेरी बात। अगर आपने ये किया, इसको बजा दिया, एक कॉलम पे बज गया, लेट्स से कोई फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी थी, मतलब मैंने एक सिंपल केस ले लिया, ये बिल्कुल, अ, पहली फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी थी, है ना, पहली वाली क्लोज, देखो ये closed organ pipe, क्योंकि यार यहाँ पे पानी है, पानी का लेवल है ना, तो यार यहाँ पे तुम पानी का लेवल कम करते रहते हो और इसको देखते हो कहाँ पे बज रहा है, ठीक है, एग्जैक्टली जैसे मैंने अभी इस, इसके साथ किया, इस, इसके साथ जो हरकत की वो तुम इसके साथ भी कर सकते हो। यहाँ पे भी तुम खुद एयर ब्लो कर सकते हो, या बेटर क्या है कि तुम एक, अ, ट्यूनिंग फोर्क से एयर को डिस्टर्ब करो और फिर देखो कि हाँ यार यहाँ पे साउंड प्रोड्यूस हो रही है। तो अगर यार यहाँ पे साउंड प्रोड्यूस हो रही है, सीटी बज रही है अच्छी खासी, तो तुम्हें पता है यार यहाँ पे कोई एक स्टैंडिंग वेव बन गई है, है ना, closed organ pipe की। फिर एक और बन गई है closed organ pipe की, अभी closed organ pipe है, तो लेट्स से यार ये एफ नॉट है तो ये थ्री एफ नॉट है, तो उनकी डिफरेंस, अ, नहीं, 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 वो, वो अलग चीज़ है, वो अलग चीज़ है। फ्रीक्वेंसी सेम है, फ्रीक्वेंसी सेम है, तो ऑब्वियसली बात है फ्रीक्वेंसी सेम है, वेलोसिटी ऑफ साउंड, अ, यहाँ पे भी वी है, वी है, तो वेवलेंथ सेम वेवलेंथ होगी ना यार। देखो ये, ये फ्री सेम फोर्क है, F F, uh, speed of sound in, uh, air is V, velocity is V, V is equals to F lambda होता है, V is equals to F lambda होता है। तो पहला, पहला स्टेशनरी वेव बना, फिर दूसरा स्टेशनरी वेव बना, तो आपने देखा ओके ये लेंथ एल वन था, ये लेंथ एल टू था, तो आपने देखा L two minus L one is this length, एक लूप लेंथ है ना, तो एक लूप लेंथ क्या होती है लैम्डा बाई टू, एक लूप लेंथ होती है लैम्डा बाई टू, आपको तो पता है ना, ठीक है, आपको तो पता ही है ये चीज, ये एक पूरा लैम्डा है, एक लूप लेंथ क्या होती है लैम्डा बाई टू, क्योंकि ये पूरा लैम्डा होता है। तो उससे आपको एल वन और एल टू से आपको लैम्डा मिल गया, लैम्डा मिल गया, एफ पता है तो आपको वेलोसिटी ऑफ साउंड पता चल गई, वेलोसिटी ऑफ साउंड पता चल गई, ठीक है ना, समझ गए? Is this clear? एक्सपेरिमेंट समझ में आ गया, एक्सपेरिमेंट समझ में आ गया कि आपने फोर्क को यूज किया, एफ फोर्क को यूज किया, let's call this F, F four को यूज किया, यार यहाँ पे भी फोर्क का एफ है, ठीक है ना। यहाँ पे आपने नोटिस किया, यहाँ पे आपने नोटिस किया कि यार एक लेंथ पे, एक लेंथ पे यहाँ पे पूरा भरा हुआ था, एक लेंथ पे पहली बार बजा, पहली बार बजा सबसे कम फ्रीक्वेंसी, मतलब समझ गए मेरी बात, पहली बार बजा मतलब स्टैंडिंग वेव फॉर्म हो गई है, स्टैंडिंग वेव फॉर्म हो गई है, आपको पता चल गया कि हाँ यार इसमें स्टैंडिंग वेव फॉर्म हो चुकी है। और अब आपको ये, ये चीज समझ में आ गई यार ऐसे बन चुका है, है ना, ठीक है यार, यहाँ पे आपका नोड बन चुका है, यहाँ पे आपका एंटी नोड बन चुका है। अब आपको पता है यार ये एंटी नोड होता है और यार ये नोड होता है, ठीक है, ये नोड होता है। अब ऑब्वियसली बात है पानी को आप कम करते गए, कर, करते गए, करते गए, करते गए, फिर से बजा, जैसे अभी बजा के दिखाया था, फिर से बजा, तो आपने रियलाइज किया कि ओ माय गॉड अब ये एक्स्ट्रा ऐसे ही बनेगा, एक और नोड आएगी, ये नेक्स्ट ओवरटोन होगी, है ना, समझे मेरी बात, फंडामेंटल मोड, फिर सेकंड ओवर, uh, सॉरी, uh, फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी, फिर फर्स्ट ओवरटोन, नहीं ये वो वाला है ही नहीं यार, ये वो वाला है ही नहीं, समझ गए, नेक्स्ट मोड है बेसिकली, ये नेक्स्ट मोड है, ठीक है ना।
ओके, तो यार यहाँ पे वेलोसिटी v थी, यहाँ पे भी वेलोसिटी v थी, बट इंटरेस्टिंगली अब आपको पता है कि पहली बार बजा है तो आपको पता है यार यहाँ पे वेव फिट हो गई है, तो आपने पता है ओके वेव फिट हो गई। अब थोड़ा और लंबा करते हैं सेम वेवलेंथ, क्योंकि आपको पता है v और f कांस्टेंट है दोनों में, है ना, सेम फोर एफ फ्रीक्वेंसी का, सेम फोर एफ फ्रीक्वेंसी का, यहाँ पे भी वेलोसिटी ऑफ, uh, साउंड v है, यहाँ पे भी वेलोसिटी ऑफ साउंड v है, v is equal to f lambda के हिसाब से सेम वेवलेंथ यहाँ पे भी आनी चाहिए। बट यही है कि यार यहाँ पे थोड़ी बड़ी वेवलेंथ है ना, समझे, यही सेम वेव है ना, एक दूसरे मतलब, uh, फर्स्ट ओवरटोन, शब्द नहीं मिल रहे यार, शब्द नहीं मिल रहे हैं ना, समझ गए है ना, फंडामेंटल फिर फर्स्ट ओवरटोन आ जाएगा, then you will realise one thing कि यार ये लेंथ तो लैम्डा बाय टू है, ये लेंथ तो लैम्डा बाय टू है, तो आप बोलोगे L two minus L one is lambda by two. अब तुमने एल टू नोट कर लिया था, एल वन नोट कर लिया था, तो basically L two minus L one क्या आया मेरे बच्चों, L two minus L one आ गया तुम्हारा लैम्डा बाय टू, ठीक है। और experimental velocity of sound v is equals to f lambda, v is equals to f lambda के बराबर होगा, है ना। अब f तुम्हें पता है, f तुम्हें पता है, f into two times L two minus L one, इससे तुम्हारा आंसर आ जाएगा, क्योंकि तुम्हें फोर्क जिस मार्केट से लेके आए थे उस पर फ्रीक्वेंसी लिखी थी, ठीक है ना। और ये जो लेंथ तुमने पेपर पे लिखी थी वो भी पता है। अब देखो इनको जब मल्टीप्लाई करोगे तो बेसिक इसको रटना मत, हमेशा इसको विजुअलाइज कर लेना ऐसे, बहुत जल्दी जल्दी हो जाएगा, है ना, बहुत जल्दी जल्दी हो जाएगा। और थ्योरेटिकली ये होती है gamma R T by M, theoretically Laplace में निकाला था गामा पी बाय रो या गामा आर टी बाय एम, आप निकालते हो थ्री फोर्टी, थ्री थर्टी टू या जो भी आती है, है ना, याद है ना आपको, ठीक है, क्लियर है, तो हो जाएगा ये, है ना, एक्सपेरिमेंट समझ में आ गया। अब यार नेक्स्ट क्लास और भी ज्यादा इंटरेस्टिंग है, बट अब मैं आपको बताना चाहता हूं कि यार waves का इजी पार्ट, मतलब waves का जो सारा कॉम्प्लेक्स पार्ट जितना भी था वो तो वैसे ही खत्म हो गया, अब सब इजी और इंजॉयबल पार्ट है, ठीक है ना। अब चलो अब स्टार्ट करते हैं टॉप रैंकर सीरीज को, टॉप रैंकर सीरीज के एक चैलेंजर को। तो यार ये एक, अ, बच्चे ने मुझसे पूछा था आज के स्पेशल क्लास में, और मैं उसको अभी यहाँ पे लेना चाहूंगा, तो चलो इसको लेते हैं और इसको देखते हैं। फॉर अ ट्रांसवर्स वेव, अब जल्दी से देखो, for a transverse wave travelling along a straight line the distance between two peaks is 5 metres while the distance between one crest is crest and trough is 1.5 metres. The possible wavelength of the wave. अब बहुत सारे बच्चों को लगेगा ये तो बहुत ही सिंपल सवाल है, ए, सर ये क्या दे दिया आपने, सर ये क्या दे दिया सर आपने, ओके ये और ये दे रखा है क्रेस्ट और ट्रफ, ओ my God, आप हमें क्या बेवकूफ समझते हैं सर, ये 1.5 मीटर है। बट यार अभी अभी तुम देखो ना, फिर उन्होंने दे रखा है कि यार ये वाला लेंथ, ये वाला लेंथ क्या है, ये 5 मीटर है, नहीं ये नहीं गिवन है। तुम बोलोगे अरे ये तो हमें पता है sir, lambda by four, lambda four, lambda by two is this, तो मैं तो वेवलेंथ निकाल ली, और यार ये लैम्डा, लैम्डा तो फिर 5 आना चाहिए। अरे नहीं यार, इतना बेवकूफ भी मत समझो, इतना बेवकूफ भी मत समझो, एग्जामिनर को। ये JEE में आया हुआ सवाल है बाय द वे, ये JEE का सवाल है, JEE में भी आया हुआ है ऐसा सवाल, बिल्कुल ऐसा, ये सेम सवाल JEE में आया हुआ है, मुझे नहीं लगता कोई भी फ-, फर्क होगा, ये सेम सवाल तुम्हें JEE में भी दिखा है, ठीक है ना। तो ये JEE का सवाल है, इसको डिस्काउंट मत करना, बट मैं बताना चाहता हूँ ये वेव से ज्यादा लॉजिक का सवाल है, ये इसमें मैथ ज्यादा है, इसमें बेसिकली मैथ अच्छ-, अच्छा खासा है, ठीक है, इसमें मैथ अच्छा खासा है। इस सवाल में जो मैथ्स यूज्ड है वो बहुत ही ज्यादा ब्यूटीफुल है, बहुत ही ज्यादा ब्यूटीफुल है, अनंत ब्यूटी है, इनफाइनाइट ब्यूटी है उसमें। अब जल्दी से देखो, for a transverse wave travelling along a straight line the distance between, अब इसको ध्यान से समझो, एक ट्रांसवर्स वेव है, है ना, ट्रांसवर्स वेव को ऐसे बना लेते हैं, ठीक है, यहाँ से, है ना, जैसे अब यार ये, ये स्ट्रिंग है ना, इसमें ट्रांसवर्स वेव ट्रैवल कर रही है लेट्स से, है ना, ठीक है, ऐसे ऐसे डिस्टर्बेंस आगे जाती जा रही है, जाती जा रही है, समथिंग लाइक दैट, है ना, ये जाती जा रही है, इसको बना लो, है ना, यहाँ तक बना लो, ठीक है, ये बना लिया। अब तुम्हें ये दे रखा है कि दो क्रेस्ट के बीच में, प्लीज अंडरस्टैंड दिस, ये बहुत ज्यादा जरूरी है, इसमें distance between, uh, two peaks, two peaks या टू क्रेस्ट्स, ये एक पीक है, ये एक पीक है, ये लेंथ क्या होगी बच्चों, ये लेंथ होगी लैम्डा। बट जरूरी नहीं है कि इन, ये कंसेक्यूटिव पीक्स नहीं है, ये तुम्हें कंसेक्यूटिव पीक्स नहीं दे रखा है, ये पहला चा-, पहली चीज, ये कंसेक्यूटिव पीक्स नहीं दे रखा है, ये पहली चीज। इन दोनों के बीच का लेंथ ये होगा, इन दोनों के बीच का लेंथ क्या होगा, टू लैम्डा, ठीक है, क्योंकि आप देख सकते हो lambda by four, lambda by two lambda, है ना, तो ये बेसिकली लैम्डा हो गया। और वे-, वे-, वैसे ही अब, अब आप एक और पीक आगे जाओगे तो यार ये एक और लैम्डा हो जाएगा, तो ये टू लैम्डा हो जाएगा, ऐसे करते करते करते, और फिर अगर आप नेक्स्ट वाला भी निकालोगे तो वो हो जाएगा थ्री लैम्डा। तो अल्टीमेटली दो पीक्स का जो डिस-, डिस्टेंस है, है ना, दो पीक्स का डिस्टेंस है, है ना, एवरीवन प्लीज अंडरस्टैंड, तो जो दो पीक्स का डिस्टेंस है वो क्या होगा एवरीवन, ये बहुत इंपॉर्टेंट है जो मैं बता रहा हूं, इसको ध्यान से देखो, वो हो जाएगा आपका एन वन लैम्डा, है ना, एन वन लैम्डा। जैसे यार यहाँ पे वन लैम्डा है, फिर टू लैम्डा है, फिर थ्री लैम्डा है, तो एक natural number N can be one two three four, है ना, समझे मेरी बात। N lambda is given as, ये तुम्हें दे रखा है फाइव, अब तुम्हें नहीं पता ये, ये फाइव नहीं है, ये भी हो सकता है फाइव, ये भी हो सकता है, तुम्हें बताया नहीं कौन सा वाला, इसीलिए मल्टीपल आंसर्स पॉसिबल है इसके, ठीक है। तो आपने लिखा एन वन लैम्डा, ये मैथमेटिक्स का बहुत अच्छा प्रॉब्लम है। मैथ्स में भी अगर ये प्रॉब्लम आता ना किसी और फॉर्म, फॉर्मेट में तो भी बच्चे नहीं कर पाते इसको, मैं बता रहा हूँ, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। N one lambda is equals to, N one lambda is equals to, but ये बहुत सिंपल भी है, ज्यादा मुश्किल भी नहीं है, इसको ध्यान से देखना होता है, नहीं तो नहीं होता ये। N one lambda is equals to five, N one lambda is equals to five, ये पहला इक्वेशन बन गया तुम्हारा, ठीक है। इज दिस क्लियर? यहां तक चीजें क्लियर है, मैंने जो लिखा है वो समझ में आ गया? क्वेश्चन को बहुत ट्रिकी क्वेश्चन है ये मैथमेटिकली, है ना। इसमें क्या लिखा है, distance between two peaks, some peaks we don't know, है ना, between some peaks, consecutive peaks नहीं लिखा है, ये नहीं लिखा कि नहीं तो आप लैम्डा डायरेक्टली निकाल देते। पॉसिबल वेवलेंथ ही तो निकालनी है आपको, पॉसिबल वेवलेंथ ही तो निकालनी है आपको, निकालना है वेवलेंथ क्या हो सकता है, क्या क्या वेवलेंथ हो सकती है। तो आपने एक ये चीज लिख दी, अब आएगी मजेदार वाली बात। अब बोला है कि क्रेस्ट और ट्रफ के बीच का डिस्टेंस, एक क्रेस्ट और एक ट्रफ के बीच का डिस्टेंस क्या होता है वैसे, है ना, एक क्रेस्ट और एक ट्रफ के बीच का डिस्टेंस क्या होता है, हल्दी कलर यूज कर लेते हैं, सैफरन कलर ना, ठीक है। ये एक क्रेस्ट है, ये एक ट्रफ है, तो इसके बीच का distance lambda by four, lambda by four. तो आपको पता है यार ये लैम्डा बाई टू होगा डिस्टेंस, तो आपको पता है यार ये डिस्टेंस कितना आएगा, लैम्डा बाई टू, ठीक है, ये आएगा लैम्डा बाई टू। अब एक पीक और एक ट्रफ, ये वाला, अब ये लैम्डा होगा, है ना, ए, एक, अ, मतलब एक, अ, ट्रफ से दूसरे ट्रफ, है ना, समझे मेरी बात। तो यार यहाँ से लेकर यहाँ तक ये जो डिस्टेंस होता है लैम्डा बाई टू होता है। तो अगर मैं, मेरे को इन दोनों के बीच का, है ना, from one peak, from one crest to one trough, अब ये भी डिस्टेंस हो सकता है, it can be lambda by two और it can also be this distance. And what is this distance, lambda by two plus lambda, तो ये हो जाएगा three times lambda by two, three times lambda by two, ठीक है जी, ओके। अब इसको थोड़ा और बना लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है, इसको थोड़ा और बना लो यहाँ तक, ठीक है। अब नेक्स्ट क्या होगा, नेक्स्ट यहाँ तक होगा, ठीक है, नेक्स्ट यहाँ तक होगा। अब देखो नेक्स्ट पॉसिबल डिस्टेंस तीसरा भी बना दो, वो क्या होगा, three lambda by two plus lambda, तो ये हो जाएगा फाइव लैम्डा बाई टू, मतलब odd multiple of lambda by two. अब अगर आप नोटिस करोगे odd multiple of lambda by two, odd multiple of lambda by two, odd multiple of lambda by two, odd multiple of lambda by two. अब यार यहाँ से मुझे पता है कि यार ये डिस्टेंस है ना, या तो ये, या तो ये, या तो ये तुम्हारा किसके बराबर है, वन पॉइंट फाइव, वन पॉइंट फाइव या थ्री बाई टू, ठीक है। तो ये बेसिकली थ्री बाई टू के बराबर है। अब ये क्या चीज है, उसके बाद मैथ्स है, सच बता रहा हूँ, उसके बाद मैथ्स है। तो ये थ्री बाई टू दे रखा है, क्या चीज थ्री बाई टू दे रखी है, ये दे रखा है odd multiple two N two, क्योंकि देखो दोनों में वो सेम नहीं रहना, लेना चाहता, एन वन कुछ भी हो सकता है, one lambda, two lambda, three lambda, पता नहीं कौन सी दो पीक्स की बात हो रही है, तो मैंने एन वन लैम्डा ले लिया। अब यार यहाँ पे भी नहीं पता कौन सी पीक्स है ना, ये वाली या ये वाला डिस्टेंस या ये वाला डिस्टेंस, तो इसलिए मैंने, मैंने लिख दिया two N minus one, obviously पता है ना, वन टू वन थ्री फाइव, तो इसमें एन, एन टू को वन डालो तो ये वन लैम्डा बाई टू, फिर three lambda by two, N इसको टू डालोगे फिर थ्री डालोगे, तो टू एन हमेशा टू एन माइनस वन होता है एन एथ ऑड नंबर, है ना, N, N th odd natural number, ठीक है, into lambda by two is equals to ये, ओके। अब यार यहाँ से मेरा लैम्डा बाई टू तो कट ही जाएगा, है ना, ये आपका बन गया, ये आपका बन गया सेकंड इक्वेशन। अब इससे तुम्हारा आंसर आ जाएगा। अब, अब मैथ्स है, इसके बाद, इसके बाद खाली मैथ्स है। अब आप बोलोगे सर तीन इक्वेशन, तीन इक्वेशन, सर अब, अब आप बोलोगे सर तीन इक्वेशन, सॉरी, दो इक्वेशन तीन वेरिएबल, दो इक्वेशन तीन वेरिएबल, बहुत नाइंसाफी है। दो इक्वेशन तीन वेरिएबल कैसे करेंगे सर? मैं कराऊँगा ना, डोंट वरी, मैं कराऊँगा, ठीक है। अ-, अभी रुको यार, यहाँ से अब असली मजा स्टार्ट होता है, असली, असली मजा तो अब स्टार्ट होगा। अब नेक्स्ट पेज पे लिख लेते हैं जो हमने नोटिस किया है यहाँ पे, ठीक है। अब अगले पेज पे लिख देते हैं। तो यार ये देखो क्या आता है, N one lambda, N one lambda is five और two N two minus one into lambda is equals to three, ठीक है, इज इक्वल्स टू थ्री। अब आप एक काम करो, एन वन और एन टू आपको पता है नेचुरल नंबर्स हैं, N one and N two both belong to natural number, ठीक है। मतलब ये three by two, four by two ये सब नहीं हो सकते, तो आपको एनालिसिस करना है, ठीक है ना। तो अभी क्या करो, इन दोनों को डिवाइड मारो, अभी के लिए इनको डिवाइड मारो और देखो एन वन और एन टू का रिलेशन क्या आ रहा है, ठीक है। एक बार इसको देखो, is equals to five by three, तो अगर आप इसको देखेंगे तो यार यहाँ से आ जाएगा आपका थ्री एन वन, एवरीवन ध्यान से देखो, three N one is equals to ten times N two minus five. यहाँ से आता है टेन टाइम्स एन टू, दोनों, दोनों के दोनों नेचुरल नंबर्स होने चाहिए, देखना पड़ेगा कहाँ पे फिट होता है। Ten times N two minus ten times N two minus three N one is equals to five आना चाहिए। अब यार ये मजेदार पार्ट है, अब यार यहाँ पे सच में मजा आता है, यहाँ पे सच में मजा आता है, ठीक है, यहाँ पे सच में मजा आता है। अब ये तुम्हें पता है नेचुरल नंबर्स हैं, अब तुम्हें पता है एन वन और एन टू को तुम क्या क्या डाल सकते हो, वन टू थ्री फोर ऐसे एंड सो ऑन, है ना, एन फाइव एंड सो ऑन, है ना। इसको भी आप ऐसे डाल सकते हो वन टू थ्री, है ना। बट, बट प्लीज फिट होना चाहिए, फिट होना चाहिए। ये कंडीशन एक बहुत इंपॉर्टेंट कंडीशन है। अब इसको आपको एनालाइज करना ही पड़ेगा नो मैटर व्हाट। यहाँ पे आपकी मैथ्स थोड़ी सी अच्छी होनी, नंबर्स थोड़े से अच्छे होने चाहिए। इसको एनालाइज करना है, इसको देख के ही करना है, आंसर निकालना है, इसको देख के ही आंसर निकालना है, है ना। और आपको फिर बाद में एक ये फॉर्मूला भी आपको पता ही है, कोई भी एक फॉर्मूला यूज कर सकते हो। लैम्डा क्या है, फाइव बाय एन वन। तो आपको देखना है कि कौन सी कौन सी एन वन की वैल्यूज अलाउड है, उसके हिसाब से आपके आंसर्स आ जाएँगे अलग अलग, है ना, ठीक है। अब मुझे एक चीज बताओ, मेरी बात ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनना यार, ये चीज हमेशा, ये चीज क्या आएगी, है ना, ये आएगी टेन, ट्वेंटी, थर्टी, फोर्टी, फिफ्टी, ऐसे कुछ आएगी, है ना। और अगर तुम्हें यार यहाँ पे फाइव चाहिए, यूनिट्स प्लेस में अगर तुम्हें फाइव चाहिए, प्लीज अंडरस्टैंड दिस, ये आएगी टेन, थर्टी, फोर्टी, फिफ्टी। तो यार अब मुझे एक चीज बताओ, यहाँ पे क्या डाल सकते हो तुम एन वन में? एन वन में तुम क्या डाल सकते हो कि ये आए? सोच के देखो, ये बहुत, मैंने भी ऐसे ही सोचा था, तुम्हें ज्यादा लिखना नहीं है इसमें, तुम लिखोगे तो फंस जाओगे। तुम बस इस इक्वेशन को देखो, यहाँ पे टेन, ट्वेंटी, थर्टी, जैसे यार अगर मैंने इसको फोर्टी रख दिया, फोर्टी, ठीक है, तो यार यहाँ पे मुझे क्या लाना पड़ेगा, मुझे कुछ भी करके थर्टी फाइव लाना पड़ेगा कि फाइव आ जाए। यहाँ पे फोर्टी आ गया तो मुझे थर्टी फाइव करना पड़ेगा। So three into nothing is thirty five. But आपको ये चीज रियलाइज करनी पड़ेगी, आप इससे स्टार्ट करो। ये यूनिट्स प्लेस तो हमेशा, ये यूनिट्स प्लेस तो हमेशा जीरो है, ठीक है, समथिंग जीरो, समथिंग समथिंग जीरो। और यार यहाँ पे अगर फाइव से सब्ट्रैक्शन होगा तो ही फाइव आएगा, है ना, समझे मेरी बात? यहाँ पे अगर समझे मेरी बात, यहाँ पे हैज एवरीवन अंडरस्टूड दिस? तो यार ये मल्टीप्लाई करने से यूनिट्स प्लेस पे 5 आना चाहिए, ये एनालिसिस है बस, ये एनालिसिस है इसमें। तो एन वन को क्या डालूं मैं, एन वन को क्या डालूं? पहले मैं एन वन को 5 डालता हूं, चलो ठीक है, एन वन को एक बार 5 डाल के देखते हैं। तो जब मैंने एन वन को 5 डाला तो यहां पे बना 15, 15 तो यहां पे डालना पड़ेगा 20, 15 तो यार यहां पे डालना पड़ेगा 20, है ना। तो यार ये मैंने अगर 5 डाला, लेट्स से मैंने ये 5 डाला तो ये 15 बना, क्योंकि देखो अगर मैंने 1 डाला तो 3 हो जाएगा, 3 से तुम्हारा पंगा हो जाएगा, 7 आ जाएगा, है ना। 1 नहीं डाल सकते, 2 नहीं डाल सकते। देखो 3 की टेबल देखो, 3 6 है ना, 3 1 ज़ा 3, 3 2 ज़ा 6, 3 3 ज़ा 9, 3, अ, 4 ज़ा 12, 3 5 ज़ा 15, तो 5 वहां पे आएगा, है ना। चलो वेरी गुड। उसके बाद कहाँ आएगा? उसके बाद नेक्स्ट नंबर जहां पे 5 आएगा, इसको तो मैं एडजस्ट कर सकता हूं क्योंकि ये तो बहुत ईजिली एडजस्टेबल है। एक 5 पॉसिबल है यहाँ पे, ठीक है, एक 5 पॉसिबल है। और क्या पॉसिबल है मैथमेटिकली इसको ही देखना है। एक 5 पॉसिबल है, एक 15 पॉसिबल है, ठीक है, और कुछ नहीं। 5 पॉसिबल है, 3 15, मतलब समझ रहे हो मेरी बात, 5 से 3 को मल्टीप्लाई करोगे 15 करोगे, इससे 45 आएगा, है ना। फिर उसके बाद 25 पॉसिबल है, यही वैल्यूज पॉसिबल है एन वन की, यही एन वन की वैल्यूज पॉसिबल है, नहीं तो ये equation will not hold true, है ना। समझे मेरी बात, क्योंकि ये भी एक इंटीजर, मतलब ये भी एक इंटीजर है या नेचुरल नंबर है, ये भी एक नेचुरल नंबर है, ठीक है ना। समझे मेरी बात। अगर तुम्हें यार यहाँ पे 5 लाना है नेचुरल नंबर्स डाल डाल के, नेचुरल नंबर्स डाल डाल के, तो तुमने ये, ये एनालिसिस अगर कर लिया तो तुम बहुत मस्त आदमी हो। अगर तुमने ये एनालिसिस कर लिया तो तुम बहुत ही मस्त तगड़े आदमी हो, ठीक है। तो तुम्हें पता चल गया कि ये, क्योंकि तुम्हें पता है एन वन को तुमने 5 डाला तो 15 बनेगा, तो यार यहां पे तुमने इसको 2 डाल दो तो 20 माइनस 15 से 5 आ जाएगा। 15 डाला तो 45 बन जाएगा, 45 बना तो यार यहां पे 50 बना दो, यहां पे 50 बना दो, ठीक है। समझे, समझे मेरी बात। 25 डाला तो यार यहाँ पे 75 बन जाएगा, 75 बना है, 75, तो यार ये देखो इस फॉर्मेट का बना है, 75 बना है, तो यार यहाँ पे 80 बना दो, इसको 8 डाल दो, ठीक है। आई होप आपको ये बातें समझ में आ रही है। तो एन वन की परमिसिबल वैल्यूज क्या है? So you can clearly see for N one and N two to be natural and satisfying equation 3, इसको इक्वेशन 3 बोल दो, एंड सेटिस्फाइंग इक्वेशन 3, ठीक है। एन टू की वैल्यूज क्या क्या हो सकती है? N one, N one is the best है ना, एन वन की वैल्यूज हो सकती है 5, 15, 25, 35 and so on and so forth, ठीक है। और उसके लिए कॉरेस्पॉन्डिंग एन टू की वैल्यूज क्या होंगी उस, उस इक्वेशन को सेटिस्फाई करने के लिए? 2, 5, 8, ये इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। एक फॉर्मूला याद था तुम्हें लैम्डा का, यहां से lambda is equal to 5 by N one, है ना। अब आंसर निकालो, अब आएगा असली मजा। <laughs> ये पटक दो इसमें, ये सारी वैल्यूज पटक दो, ये सेटिस्फाइंग वैल्यूज है ना, पटक दो। क्या आ रहा है, five by five, five by fifteen, five by twenty five, five by thirty five. तो क्या क्या वैल्यूज पॉसिबल है, वन, वन बाय थ्री लैम्डा ये हो सकता है, फिर वन बाय फाइव, फिर वन बाय सेवन, ठीक है, वन थ्री फाइव सेवन, ये एचपी है क्या? <laughs> ठीक है, देख लिया, वन, वन बाय थ्री, फाइव, ओ यार डी ऑप्शन है यार, बढ़िया क्वेश्चन था, बढ़िया क्वेश्चन था। और देखो इसमें वेव्स का कुछ था ही नहीं, इसमें वे, ये तुम्हें साइन वेव का सवाल पूछ लेते, साइन एक्स के फंक्शन में अगर इफ टू क्रेस्ट, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता था, ये पूछा जा सकता था। और फिर वो पूछ लेते कि व्हाट वेव लेंथ नहीं, कुछ अलग तरीके से पूछते हैं। Then what is the possible values, हाँ ये पूछ सकते थे, then what is the possible values of, uh, wavelength को ऐसे लिख देते हैं, है ना, बिटवीन, uh, टू, uh, कंसेक्यूटिव, है ना, समझ गए मेरी, uh, सब समझ गए तुम, ठीक है, क्लियर है। तो ये मल्टीपल आंसर्स हैं इसके, ठीक है, इज दिस क्लियर? बहुत ही बढ़िया सवाल था। चलो दैट्स अबाउट इट गाइस, अब मैं रखता हूँ। और, अ, यार ये आपका स्केड्यूल है, आपको पता होना चाहिए। Telegram Channel ये सबसे इंपॉर्टेंट है यार आज के केस में। Telegram Channel T dot M E slash Namo chat, ये मेरा पर्सनल Telegram Channel है, इसको आप ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। इसमें आपको काफी सारा फ्री कंटेंट शेयर होगा यहाँ पे, बहुत ज्यादा इनवैल्यूएबल कंटेंट, और इंडिया की बेस्ट डिजिटल वीडियो प्ले, प्लेबुक, ये ऑलरेडी कंटेंट यहाँ पे ऑलरेडी है वैसे बाय द वे, है ना, कंटेंट यहाँ पे ऑलरेडी है, बट कुछ पीडीएफ फॉर्मेट में भी con-, कंटेंट मैं शेयर करने वाला हूँ T dot M E slash Namo chat पे, तो उसको इसमें आ जाना। और ऑब्वियसली बात है यार, यहाँ पे भी बहुत सारी चीजें शेयर होंगी। इंडिया की नंबर 1 टीम T dot M E slash live J, be a part of both the Telegram channels right here right now, अभी के अभी, ठीक है। उसके अलावा यार आप, अ, बच्चों मुझे फॉलो कर सकते हैं। Thank you so much for making me one of the most follow teachers in the country today. खाली अनअकैडमी में नहीं, खाली आई आई टी JEE में नहीं। आप ये कोड यूज कर सकते हो, नमो या मैक्स, कोई भी कोड यूज कर सकते हो to get the maximum possible discount. And also मतलब आप अनअकैडमी के सारे टीचर्स की स्पेशल क्लासेस आपके लिए अनलॉक हो जाएंगे इससे, ठीक है ना। Live daily dot me slash JEE, यार ये वो, अ, बेसिकली एक गोल्ड माइन है, ये सोने की खान है जहाँ पे सारा सब कुछ पड़ा हुआ है। 15 से 20 लाख स्टूडेंट्स डेली बेसिस पे जहाँ पे आते हैं, ये वो जगह है, ठीक है ना। और 80 से 90% ऑफ द क्वेश्चंस come directly from these notes, सारे लेक्चर्स, सारे notes, उसके बाद आप सोचो सारे J P Ps, D P Ps, previous year questions, उनके शीट्स, मतलब मजेदार है, धुआंधार है, ठीक है ना। इसको फॉलो कर लेना। एंड ऑब्वियसली बात है यार, अगर वो एक गोल्ड माइन है तो यार ये एक डायमंड माइन है, ये एक डायमंड माइन है। Unacademy सब्सक्रिप्शन, Unacademy सब्सक्रिप्शन पे आपको एक लाइव क्लास एनवायरनमेंट और परफॉर्मेंस एनालिसिस के टूल्स मिलते हैं। यहाँ पे आप टीचर से बात कर सकते हैं, हर चौथा session dedicated doubt clearing session होता है, आप अपना फोटो अपलोड करते हो, ट-, इसका टीचर उसको सॉल्व करता है, द एंटायर क्लास बेनिफिट्स, है ना। आपकी लाइव या नॉन लाइव कोई भी क्लास हो उसमें पोल की, पोल की फंक्शनैलिटी होती है और आपको तभी भी पता चलता है कि जिन लोगों ने भी इसको लाइफ टाइम इस क्लास को लिया था वो कहाँ लाए करते हैं, आप कैसा परफॉर्म करने वाले हो, क्या गलतियां कर सकते हो, और that too with the best teachers and the best content of the country. फिर टेस्ट की बात करें तो टेस्ट में JEE को सिमुलेट कर लेता है, जैसा तुम JEE देने वाले हो वैसा ही है। उसके अलावा यार this is a feature which I personally feel I had. मुझे लगता है यार काश मेरे पास ये फीचर होता जहां पे मैं देख पाता कि मैं टॉपर के पर्सपेक्टिव में कहां पे हूं, मेरी खुद की क्या चीजें जहां पे मुझे वर्क करनी चाहिए। तो यार this actually helps you a lot, क्योंकि मैंने देखा यार बच्चे जो इतने सारे टॉपर निकलते हैं क्योंकि इस, इस एनालिटिक्स का बहुत बड़ा रोल होता है। फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स में कहां लैक कर रहे हो और उसमें भी आपको कहां पे वर्क करना चाहिए, क्या चीज आपकी स्ट्रेंथ है क्या नहीं है, ऑल ऑफ those things. उसके अलावा यार ये चीज makes Unacademy the best. If you want to be the best, learn from the best. India के बेस्ट टीचर्स में से चूज करो ना। क्या तुम्हें ये फंक्शनैलिटी कहीं भी मिलती है? इंडिया अगर अनअकैडमी नंबर वन है तो नंबर टू आसपास भी क्यों नहीं है? क्योंकि देखो यार यहाँ पे इंडिया की नंबर वन टीम पढ़ाती है, पंद्रह से बीस लाख बच्चे इनको फॉलो करते हैं। उसके अलावा वाइब्रेंट की बात करें, बंसल्स की बात करें, न्यूक्लियस की बात करें, तो top teams of Kota are teaching you on Unacademy. उसके अलावा आप सोचो the China batch, the South India का चैतन्य नारायणा बैच है ना, is also part of Unacademy. और उसके अलावा thirty plus top authors of the country are part of Unacademy. उसके अलावा यार एक और चीज आप देखिए, एक और चीज आप देखिए, आपको बड़ा मजा आएगा कि यार यहां पे ये जो टॉप रैंकर सीरीज के ऑथर्स हैं, तो यार ये आपकी जो इंडिया की नंबर वन टीम है, ये टॉप रैंकर सीरीज के भी ऑथर्स हैं, तो यार वो भी आपको यहाँ पे पढ़ाते हैं। Actually it is one of the top books for JEE Mains and Advanced and Olympiad level, and it's a practice based book. एक और चीज बताना चाहता हूं, खाली यही नहीं बच्चों, उसके अलावा आप सोचो जीआरबी बुक्स हो गई, Cengage, Arihant, you name it and we have it. Thirty plus top authors आपको यहाँ पे पढ़ाते हैं। और जो सबसे बढ़िया बात है, बच्चे के हाथ में पावर होती है, बच्चा खुद डिसाइड करता है कि वो किससे पढ़ना चाहता है। और यार बच्चों हम नहीं बोलते, हमारा रिजल्ट बोलता है। ऑल इंडिया रैंक वन, तीन बार लगातार हंड्रेड परसेंटाइल, तीन बार लगातार हंड्रेड परसेंटाइल, और उसके बाद ऑल इंडिया रैंक वन बेटा आपके सामने है, ठीक है ना, वो आपके सामने है, क्लियर है। उसके अलावा आप जल्दी से इसको देखिए, जल्दी से इसको देखिए, क्या आपको ये बात समझ में आ गई है? यहां तक कोई डाउट है? डाउट है तो बताइए, कोई डाउट तो नहीं है? Is this clear? और उसके बाद आप ये देखिए, वंस दिस इज डन, उसके बाद अनअकैडमी की लर्निंग ऐप को आप इंस्टॉल कर सकते हैं। कैसे अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन लेना, अनअकैडमी की लर्निंग ऐप को इंस्टॉल कर लीजिए, Unacademy डॉट कॉम पे आप अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। वहां पे आप IIT JEE या नीट सेलेक्ट कर सकते हैं। You can select IIT JEE या नीट, जो भी आपका गोल है उसको आप सेलेक्ट कर सकते हैं। And once that is selected, once that is selected, उसके बाद आपको कुछ नहीं करना। यू कैन, uh, उसके बाद आप सेलेक्ट कर लीजिए आपको कौन सा सब्सक्रिप्शन चाहिए। Do you want the iconic subscription और द प्लस सब्सक्रिप्शन? वैसे बताना चाहता हूं कि प्लस और आइकॉनिक में से बेटर आइकॉनिक है, क्योंकि आइकॉनिक में कुछ एक्स्ट्रा चीजें मिलती है, one to one live mentorship, live doubt solving और ये सारी चीजें। अब यार उससे ज्यादा इंपॉर्टेंट यह है कि मैं आपको प्लस का बताता हूं, आइकॉनिक में कुछ एक्स्ट्रा चीजें मिलती है, hard copy of the notes भी मिलता है। अगर आप प्लस लेते हैं तो वो अफोर्डेबल है, आप बाद में भी अपग्रेड कर सकते हो, तो टेंशन मत लेना, प्लस तो ले ही लो, है ना। अब सबसे पहली चीज, इलेवेंथ में, नाइन्थ में और टेंथ में अगर आप हैं तो आपके लिए बड़ा सब्सक्रिप्शन सबसे बेस्ट है। दो साल और ढा-, ढाई साल का सब्सक्रिप्शन, इसका पर मंथ कॉस्ट भी सबसे ज्यादा, अ, कम है।
और नो कॉस्ट ईएमआई का ऑप्शन अवेलेबल है। जस्ट इमेजिन 2310 रुपीस में पर मंथ आप इंडिया के बेस्ट टीचर्स को टेस्ट कर सकते हो, आप इंडिया के बेस्ट टीचर्स को देख सकते हो कि वो कैसे पढ़ाते हैं और कैसे आपको ये एज मिलती है। तो ये अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। तो again so that's one thing. और रिजल्ट्स तो बोलते ही हैं। और उसके अलावा ट्वेल्थ एंड ड्रॉपर्स के लिए 6 महीने और 12 महीने का सब्सक्रिप्शन। नमो सर एक्सप्लेन करिए बेटा। अगर आप, अगर आप आज आपके पास 8 महीने हैं तो बेस्ट है आप 12 मंथ का सब्सक्रिप्शन लीजिए। अगर आपके पास 4 महीने हैं तो आप 6 महीने का subscription, take the higher one, ठीक है ना। तो कोई डाउट मत लेना, मतलब क्योंकि बाद में फिर से सब्सक्रिप्शन खरीदना तुम्हारे लिए महँगा पड़ जाएगा। I am telling you before and, तो टेक द हायर सब्सक्रिप्शन। मैंने मतलब इसमें पूरी मैथ्स लगा रखी है तो इसलिए आपको बता रहा हूं। 1 मंथ और 3 मंथ का सब्सक्रिप्शन अगर आप एंड मोमेंट पे टेस्ट सीरीज और क्रैश कोर्सेज के लिए आते हैं तो वन सब्सक्रिप्शन अनलिमिटेड एक्सेस, बिल्कुल नेटफ्लिक्स की तरह, ठीक है ना। तो ऐसा मत सोचना कि कोई सब्सक्रिप्शन लोगे तो एक्सेस मिलेगा नहीं मिलेगा। बट अगर आपको इंडिया की बेस्ट टीम की गाइडेंस भी चाहिए, अब मेरी बात ध्यान से सुनना, ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। अगर आपको इंडिया की बेस्ट टीम की गाइडेंस चाहिए और अगर आप चाहते हो कि यार हमारी तरफ से आपको कुछ मिल जाए, तो मैं आपको हमेशा बोलता हूं जब जब आप ये कोड यूज करते हो मैक्स या नमो, ठीक है, तो आपको मैक्स बेनिफिट मिलता है। मैक्स, नमो या NAMOLIVE, कोई भी कोड यूज करो, all are configured, all these codes are configured to give you the maximum possible benefit, maximum discount. अगर कोई एक्स्ट्रा मंथ होते हैं तो वो एक्स्ट्रा मंथ भी आपको मिल जाते हैं। Not just that, not just that, आप ये मान के चलिए हमारी पूरी टीम की गाइडेंस भी आपके साथ होती है, ठीक है ना। तो यार ये कोड आप यूज कर सकते हैं। उसके अलावा आप ये सोचो, अगर आप सब्सक्रिप्शन नहीं भी लेते हैं तो अगर आप इनको पासवर्ड की तरह यूज करते हैं तो आपको सारी स्पेशल क्लासेस फ्री मिल जाती हैं, सारी टेस्ट सीरीज जो होती है अनअकैडमी पे, जो मेगा टेस्ट सीरीज होती रहती है, so they all become open for you, amazing content आपके लिए फ्री हो जाता है, ठीक है ना। तो इसका ध्यान जरूर रख लेना। और अब चलो अब एंड, एंड पे चलते हैं। तो यार आपको मैं दिखा देता हूँ यार दिसंबर में बहुत लड़ियां आ रही हैं, बहुत सारे कोर्सेज आ रहे हैं। तो यार ये बच्चे जानना चाहते थे कि क्या-क्या कोर्सेज आ रहे हैं। तो there is an all star crash course which is coming, rapid revision आ रहा है, edge for JEE Mains and advance आ रहा है, uh, रैपिड देखो, देख, देख सकते हैं आप, मतलब you can see a lot of things are coming दिसंबर में, मतलब बहुत सारी चीजें आ रही हैं, सारे बैचेस यहाँ पे लिखे हैं, आप देख सकते हैं। मतलब इलेवेंथ वालों के लिए कुछ है, ट्वेल्थ वालों के लिए कुछ है, ड्रॉपर्स के लिए कुछ है। बट यार प्लीज अंडरस्टैंड, आज लास्ट डे है, नवंबर का आखिरी दिन है। अगर आप आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो अभी के अभी ले लेना, इसको डिले मत करना, जल्दी से जल्दी लेना, नहीं तो बैकलॉग भी बहुत बुरी चीज होती है। और पुराने जो बैचेस स्टार्ट हो चुके हैं उसमें भी आप आ सकते हो, उनकी रिकॉर्डिंग भी आप देख सकते हो। ऐसा नहीं है कि लाइव मिस हो गया तो आप रिकॉर्डेड नहीं देख सकते, ठीक है। सो दैट्स वन थिंग। उसके अलावा जल्दी से देखिए IIT JEE mega offer, IIT JEE mega offer में आप देख सकते हैं बच्चों, everyone, this is a very interesting thing. Plus subscription, अगर आप 18 महीने का प्लस सब्सक्रिप्शन खरीदते हैं, प्लस सब्सक्रिप्शन, मैं आइकॉनिक की नहीं बात कर रहा, तो आपको 3 महीने का एक एक्सटेंशन मिलता है। कैसे मिलता है? आपको मैक्स कोड यूज करना है, मैक्स या नमो, कोई भी कोड यूज कर सकते हैं। तो इस ये कोड्स अगर आप यूज करेंगे तो ये ऑटोमेटिकली आपके लिए एप्लीकेबल हो जाएगा। They have been configured on Unacademy to give you the maximum benefit. You can use Namo या मैक्स, एम ए एक्स या नमो, ठीक है ना। उसके अलावा आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन ऑफर, तो देखिए अगर आप 6 महीने का आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो उसमें आपको 1 महीना एक्स्ट्रा मिलता है, ठीक है ना। ये कुछ स्पेशल चीजें हैं जो मुझे आपको बतानी थी और ये खाली वैलिड है थर्टीएथ नवंबर तक, तो डेफिनेटली आप ये ले लेना, हो सके तो बड़े से बड़ा सब्सक्रिप्शन लेना, उसमें आपको कुछ एक्स्ट्रा मंथ्स जरूर मिलेंगे, डिस्काउंट भी सबसे ज्यादा मिलेगा। सो दैट्स अबाउट इट। तो मतलब माहौल बना के रख रखा है तुम लोगों के लिए, ठीक है ना। ये बाकी बहुत सारी चीजें, बूट कैंप है, सुपर ट्वेंटी है, तो ये सारी चीजें अनअकैडमी की ऐप आप इंस्टॉल करोगे तो ऑटोमेटिकली आपको ये सारे नोटिफिकेशंस मिलते रहेंगे, है ना। बट एक चीज है, आपको नोटिफिकेशन कब मिलेंगे? अनअकैडमी की ऐप का एक्सेस भी आपको एक पासवर्ड से मिलता है, तो पासवर्ड यूट्यूब के स्टूडेंट्स के लिए मैं, मैंने बता चुका हूं, एम ए एक्स या एन ए एम ओ, ठीक है, एनी वन, कोई भी आप यूज कर सकते हो। तब तक के लिए थैंक यू सो मच। हजारों सुकून छोड़ने पड़ते हैं जुनून के लिए। Thank you so much. Subscribe कर लेना, लाइक कर देना, शेयर कर देना और आप हमारी पूरी टीम को फॉलो कर लेना। ये मेरा, अ, बच्चों, अ, मेरा आईडी है। उसके अलावा यार Telegram Channel पे मिलते हैं, T dot M E slash Namo chat, ठीक है, T dot M E slash Namo chat, be a part of this Telegram Channel A SAP, ठीक है। Thank you so much everyone, take care, तब तक के लिए बाय।